जी नमस्कार, मेरा नाम सनी श्रीवास्तव, स्वागत आपका teachers adda247 के यूट्यूब चैनल पे और हाजिर हूं आपके सामने आज के सेशन के साथ। और आपको पता है आज के सेशन में हम लोग क्या करने वाले हैं, ज्योग्राफी का कंप्लीट रिवीजन करने वाले हैं। वो सारी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मुझे लगता है कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उन सब पे किस तरीके के सवाल बन सकते हैं और क्या उसमें आप थियोरेटिकल पार्ट में समझ सकते हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपके साथ आज की इस क्लास में डिस्कस करूंगा। ठीक है, क्लास थोड़ी सी लंबी होगी, एटलीस्ट दो घंटे की क्लास होगी, तो उम्मीद करता हूं कि आप उसी मानसिकता के साथ क्लास में बैठे होंगे, क्योंकि अगर कंप्लीट रिवीजन कराना है तो पचास मिनट में साठ मिनट में नहीं हो सकता। ठीक है, तो एक बार फटाफट सारे लोग आ जाइएगा, हाजिर हो जाइएगा। आपका बीस तारीख को पेपर है, ठीक है, और बीस तारीख को जिनका पेपर वन या पेपर टू है उनके लिए कुछ इंपॉर्टेंट सेशन है अगले दो दिन में, उनको आप पहले ध्यान से समझ लीजिए, टाइम नोट कर लीजिए, फिर आज की क्लास करते हैं फटाफट स्टार्ट। ठीक है, देखिए एक चीज तो ये समझिएगा, आप में से जो लोग इंग्लिश की प्रिपरेशन अभी तक नहीं कर पाए हैं या किए हैं, लास्ट मोमेंट पे आप उस पर एक ब्रशअप चाहते हैं, तो निधि मैम आप लोगों के लिए शुक्रवार को दोपहर बारह बजे से, ठीक है, ये क्लास लेकर आएंगी जिसमें कंप्लीट कॉन्सेप्ट एमसीक्यू के साथ और कॉन्सेप्ट को समझाया जाएगा। इस क्लास को आपको जरूर से अटेंड करना है। अगर आप तीन घंटे यहाँ पे बैठ जाते हैं तो आपको बहुत फायदा होने वाला है लैंग्वेज टू में। जिनका पेपर वन है भाई ईवीएस के लिए कंप्लीट ईवीएस कंटेंट और पेडागॉजी के साथ भवानी बाबा आप लोगों के लिए क्लास लेकर आएंगे। ये क्लास भी आपकी कल होगी, ठीक है, तो इसको आप अच्छे से इस पर रिमाइंडर लगा लीजिए। ठीक, अब शुरू करते हैं आज कंप्लीट रिवीजन ज्योग्राफी का। ठीक है, तो इसको शुरू करने से पहले एक बार, क्योंकि मैं फिर बीच में नहीं बोलूंगा, तो जो लोग भी अभी तक हाजिर नहीं हुए हैं आ जाइए क्लास के अंदर, फिर उसके बाद शुरू किया जाए। एक एक सवाल को ध्यान से समझेंगे, एक एक सवाल को ध्यान से पढ़ेंगे और उसके साथ साथ जो एक्सप्लेनेशन होगा उसे अच्छे से समझते चलेंगे। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं, फिर किया जाए स्टार्ट। तो <clears throat> अगर आपकी अनुमति हो तो आज की कार्यवाही आरंभ कर दी जाए। ठीक, अच्छा, दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है, आप में से जो बच्चे बीपीएससी के लिए जा रहे हो, तो मैंने आपको बताया था कल से मैंने आप लोगों की क्लास स्टार्ट कर दी है, ठीक है, और ये इसका जो टाइम है वो नाइन पीएम का है। तो कल मैंने क्लास ली थी, आज भी उसके आगे पढ़ाऊंगा। नाइन पीएम पर ये क्लास होगी, कहाँ पर? यूट्यूब के ऊपर, वाईटी पर। तो आप लोग में से जो जो बीपीएससी के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिनका पेपर है, वो अपना पेपर के लिए आके इस क्लास में पढ़ लेंगे। ये क्लास ctet वालों के लिए भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है अस्सी परसेंट चीज़ें एनसीईआरटी और एससीईआरटी में सेम है, तो आपका ctet में एक अच्छा रिवीजन हो जाएगा अगर आप इस क्लास में रहते हैं। तो समय होगा तो देख सकते हैं आप इस क्लास को। शुरू करें भाई, स्टार्ट किया जाए।
श्रीकांत जी थ्योरेटिकल तो पढ़ाता ही हूं, हर क्वेश्चन के साथ थ्योरी पढ़ाता हूं। आज देख लीजिए, आज आपको थ्योरी मिल जाएगी। करें स्टार्ट। एक एक चैप्टर डिस्कस कर लिया बेटा, साठ क्लासेस बना दी एनसीईआरटी फिल्टर की, और कितनी थ्योरी पढ़ाऊं। चलो चलिएगा, तो पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा। देखिए इस सवाल में क्या कह रहा है, ध्यान से पढ़िएगा और एग्जाम में आएगा तो सवाल को अच्छे से आप पढ़ेंगे। कह रहा है सूर्य, चंद्रमा तथा वो सभी पिंड जो रात में चमकते हैं खगोलीय पिंड कहलाते हैं। वो खगोलीय पिंड जो गैसों से निर्मित होते हैं एवं जिनके पास अपनी ऊष्मा तथा प्रकाश होता है तारे कहलाते हैं। Sun, moon and all those bodies which shine in the night are called celestial bodies. और फिर दूसरा कह रहा है those celestial bodies which are made of gases and which have their own heat and light are called stars. केवल एक सत्य है, केवल दो सत्य है, दोनों सत्य है या दोनों असत्य है। क्या हो जाएगा जवाब? What should be the right answer? What should be the right answer? ठीक है, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दोनों स्टेटमेंट सही है। सेलेस्टियल बॉडीज जो कि रात में चमकते हैं वो उनमें सूर्य, चंद्रमा और बाकी पिंड भी आ जाते हैं। वो खगोलीय पिंड जो गैसों से निर्मित होते हैं, जिनके पास अपनी हीट और लाइट होता है, उनको हम स्टार्स कहते हैं। आपको याद रखना है, इस बात को समझ लेना है कि जो प्लैनेट्स होते हैं या जो बाकी सब प्लैनेट्स होते हैं, सैटेलाइट्स होते हैं, उनके पास अपनी हीट और अपना लाइट नहीं होता। वो सूर्य के प्रकाश से चमकते हैं। सूर्य हमारा सबसे नजदीक का तारा है। ठीक, आपको कुछ कुछ पॉइंट यहां पर याद रखने हैं। जैसे अगर आप चंद्रमा देखते हैं तो चंद्रमा में आपको अमावस्या भी दिखाई देती है उसकी स्थिति में, और पूर्णिमा भी, जिसको फुल मून या हम क्या कहते हैं, न्यू मून कहते हैं। ठीक, फुल मून जब आपको पूरा चंद्रमा दिख रहा होता है उसको आप पूर्णिमा कहते हैं। इसके पंद्रह दिन बाद आप इसको नहीं देख सकते क्योंकि यहां से फिर से नया मून यानी मून का एक पूरा सर्कल हो जाता है। तो चंद्रमा 15 डेज के बाद, पूर्णिमा और अमावस्या के बीच में 15 डेज का क्या होता है, गैप होता है। ठीक है, दूसरी बात क्या है <clears throat> कि सूर्य, चंद्रमा और सभी वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती हैं खगोलीय पिंड कहलाती हैं। ठीक है, the sun, the moon and all those shining objects in night sky are called celestial bodies. खगोलीय पिंड बड़े आकार वाले होते हैं, गर्म होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं, ये गैसों के बने होते हैं और इनके पास अपनी ऊष्मा और अपना प्रकाश होता है, their own heat and their light. ठीक है, क्लियर है। सूर्य हमारा सबसे नजदीक का तारा है। ठीक है, इन खगोलीय पिंडों को हम क्या कहते हैं, तारा कहते हैं। ठीक, सूर्य भी हमारा क्या है, एक नजदीक का तारा है। ठीक है, ये सारी बातें याद रखेंगे। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है, पढ़िए जवाब दीजिए, पढ़िए जवाब दीजिए।
क्या हो जाएगा जवाब बताइए? What should be the right answer? Option number C कह तारों के द्वारा आकाश में बनाई गई विभिन्न आभासी आकृतियां नक्षत्र मंडल कहलाती हैं, कॉन्स्टलेशंस कहलाती हैं। और सप्तर, सप, सप्तऋषि तारों का समूह अर्सा मेजर नामक नक्षत्र मंडल का ही भाग है। ठीक है, देखिए इस तरीके से अगर आप नॉर्थ की तरफ फेस करते हैं तो यहां आपको ध्रुव तारा, नॉर्थ स्टार दिखता है, और इसके अंदर ये जो आप देखते हो ये क्या है आपका सप्तऋषि मंडल है। मैंने इसको जब कराया था तो मैंने उनके सबके नाम भी आपको बताए थे। ठीक है, अरसा मेजर या बिग बियर इसी प्रकार का एक नक्षत्र मंडल है। ठीक, ये जो कि आसानी से पहचान में आने वाला है वो है सप्तऋषि, जिसे हम अपने नंगी आंखों से देख सकते हैं। वो कौन सा है? सप्तऋषि है। और याद रखिएगा कि ये अरसा मेजर का ही भाग है। ठीक, और जब भी पुराने जमाने में दिशा प्रतीत करनी होती थी, दिशा समझना होता था, तो हम इसी नॉर्थ स्टार को क्या करते थे, देखते थे। इसी नॉर्थ स्टार को क्या करते थे, देखते थे। ठीक, तो answer to this question is option number C, one and two. ठीक है, यहां से एक सवाल आ सकता है। ठीक, अगला सवाल देखो, उन ग्रहों की पहचान कीजिए जिनके चारों ओर छल्ले बने हैं, रिंग्स बनी है, रिंग्स अराउंड देम। बृहस्पति, शनि, यूरेनस, क्या हो जाएगा जवाब? बृहस्पति, शनि या यूरेनस, क्या हो जाएगा जवाब? ठीक है बेटा, मैं बुला रहा हूं, बुला रहा हूं। What should be the right answer? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, तीनों। याद रखना तीनों ही प्लेनेट हैं। बृहस्पति के किनारे भी छल्ले बने मिलेंगे, शनि के किनारे भी मिलेंगे और यूरेनस के किनारे भी मिलेंगे। और अभी आपने सुना होगा रील वील बहुत चल रही है, 27 अगस्त को जो सैटर्न है वो पृथ्वी के बहुत नजदीक है, तो आप इसके छल्ले देख पाएंगे। ठीक, तो ये तीन हैं जिनके किनारे किनारे आपको कौन कौन से, जुपिटर, सैटर्न और यूरेनस। जुपिटर, सैटर्न और यूरेनस, इनके किनारे किनारे रिंग बनी है। ठीक है, क्लियर है। ये असंख्य छोटे छोटे पिंडों से बनी पट्टियां हैं, ये बात याद रखना। These rings may be seen from the earth with the help of powerful telescope and these are belts of small debris. ये इंपॉर्टेंट बात है, ये जो छल्ले दिखते हैं आपको ये छोटे छोटे पिंडों से बने होते हैं, स्मॉल डिब्रीज से बना होता है, तो और उसका आकार ऐसा बनता है कि वो हमें किसकी तरह दिखता है, रिंग्स की तरह दिखता है। ठीक, तो यहां से स्टेटमेंट का क्वेश्चन आएगा, इन्हें हम कैसे देखते हैं, टेलीस्कोप की तरह देखते हैं। ठीक, टेलीस्कोप से ही हम देख सकते हैं। ठीक, अगला देखो, कौन सा कथन सत्य नहीं है बताना है। सूर्य परिवार को सौर मंडल कहा जाता है, सूर्य के परिवार को सौर मंडल कहा जाता है। ठीक है, और फिर कह रहा है सूर्य ग्रह, उपग्रह, क्षुद्र ग्रह, क्षुद्र ग्रह ये मिलकर सौर मंडल का निर्माण कहते हैं, ठीक है। और फिर कह रहा है पृथ्वी के आकार जैसा या पृथ्वी के अनुरूप को जियोइड कहा जा रहा है। यार यहां पे होना चाहिए था कौन सा सत्य है, है ना, यहां पर होना चाहिए था कौन सा सत्य है। <clears throat> एक मिनट बेटा मैं बुला ले रहा हूं, घबराओ नहीं, ठीक है। कौन सा सत्य है होना चाहिए था ना, तो तीनों सही हो जाएगा ना, ठीक है। सोल जो है वो ग्रीक गॉड है, जिसका मतलब होता है सन रिलेटेड या रिलेटेड टू सन, है ना, और उसके परिवार को ही हम क्या कहते हैं, सोलर सिस्टम कहते हैं, बिल्कुल सही बात है। सूर्य ग्रह, उपग्रह, क्षुद्र ग्रह, उल्कापिंड, ये सब मिलकर सौर मंडल बनाते हैं। जो पृथ्वी के आकार जैसा या पृथ्वी के अनुरूप जो शेप दिखती है, the shape of earth और similar to the earth is called geoid कहलाता है, जो कि पृथ्वी की तरह ध्रुवों पर क्या होगा, चपटा होगा, ये क्या कहलाता है, जियोइड कहलाता है। थोड़ी ब्राइटनेस कम कर दो, दिख नहीं रहा है बच्चों को और थोड़ा सा क्लियर नहीं आ रहा है, ठीक है। अगला ये देखो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, रुक जाओ एक मिनट, इसको हो जाने दो फिर मैं बताता हूं, ठीक है। ठीक है, अब बताना, अब दिख रहा है, अब दिख रहा है ना, अब दिख रहा है ना, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। नमस्कार राजेश जी, अब क्लियर कट दिख रहा है ना भाई, ठीक है। चलिए अब अब सुनिए जरा, ये नहीं दिखेगा, बड़ा है तो कैसे दिखेगा, बहुत बड़ा फोटो है आपकी किताब में बना है, पर यहां से सवाल क्या क्या आएंगे वो ध्यान से सुन लो, नहीं गलत करके चले आओगे। सवाल नंबर एक ये बनता है, क्षुद्र ग्रह पट्टी किन दो ग्रहों के बीच में बनती है, तो मंगल और Brihaspati, between Mars and Jupiter, कई बार पूछा भी गया है ctet के अंदर, ठीक है। दूसरा यहां पर ये जो लिस्ट है, इस लिस्ट को एक बार जरूर से देख के जाना एग्जाम में। यहां से आपका एक तो घूर्णन जो समय है उस पर सवाल आ सकता है, परिक्रमण पे सवाल आ सकता है और उपग्रह पे सवाल आ सकता है, ठीक, उपग्रह पे सवाल आ सकता है। तो ये वाली लिस्ट जरूर से रिवाइज करके जाना एग्जाम के अंदर। नमस्कार पवन जी, ठीक है। जैसे मान लो उपग्रह में पूछ देगा कि सबसे ज्यादा उपग्रह किसके हैं, ठीक, सबसे ज्यादा उपग्रह किसके हैं, तो चंद्रमा की संख्या बृहस्पति में लगभग तिरपन है, शनि की भी लगभग तिरपन है, तो आपकी एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग दोनों की ऑलमोस्ट क्या है, समान है। वैसे जुपिटर की क्या मानी जाती है, ज्यादा मानी जाती है। तो ये जरूर से देख के जाइएगा, फिर से सुन लीजिए, यहां से एक सवाल आना ही आना है, ठीक। शुरू के जो चार प्लेनेट हैं इनको हम क्या बोलते हैं, तो शुरू के चार प्लेनेट को अगर आप देखोगे तो इनको क्या बोला जाता है, कह रहा है कि सूर्य के बहुत नजदीक हैं, ये चट्टानों से बने हैं, ये आंतरिक ग्रह कहलाते हैं, ठीक, ये चट्टानों से बने हैं, ठीक है। ये किससे बने हैं, ये, ये, ये और ये किससे बने हैं, चट्टानों से बने हैं, मेड ऑफ रॉक्स, और इन्हें क्या कहते हैं, इंटरनल प्लेनेट कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं, इंटरनल प्लेनेट कहते हैं, ठीक है।
इंटरनल प्लेनेट कहते हैं। जबकि ये बाहर के जो हैं ये गैसेस से बने हुए हैं, तो इनको क्या कहते हैं? आउटर प्लेनेट कहते हैं। ये गैस और तरल पदार्थों के बने हैं तो इनको क्या कहा जाता है? आउटर प्लेनेट कहा जाता है। ठीक, अगला सवाल देखिए, नेक्स्ट क्या कह रहा है भाई? नेक्स्ट कह रहा है कि पृथ्वी के विषय में निम्नलिखित कथनों पर, पृथ्वी के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। यह सूर्य से दूरी के क्रम में तीसरा और आकार के हिसाब से पांचवां सबसे बड़ा ग्रह है। इसका दो तिहाई हिस्सा पानी से ढका हुआ है और इसीलिए इसे क्या कहते हैं? नीला ग्रह कहते हैं। ठीक, इसीलिए इसे क्या कहते हैं? नीला ग्रह कहते हैं। क्या हो जाएगा आंसर? सी हो जाएगा, बिल्कुल ठीक है। यहां से इस वाले पॉइंट से असर्शन रीजनिंग का क्वेश्चन भी आ सकता है। असर्शन रीजनिंग का क्वेश्चन आएगा कि पृथ्वी को नीला ग्रह कहते हैं, रीजन क्या हो जाएगा कि पृथ्वी का दो तिहाई हिस्सा जो है वो किससे ढका हुआ है? पानी से ढका हुआ है। ऑलमोस्ट आपको पता है वाटर कवर्ड जो है वो कितना है, 71% पार्ट जो है वो वाटर कवर्ड है, 29% पार्ट में क्या है? लैंड मास है। ठीक, कॉन्टिनेंटल जो मास है वो 29% है। दूरी के क्रम में ये तीसरा है और आकार के हिसाब से कितना है? पांचवा है। ठीक, आकार के हिसाब से कितना है? पांचवा है। क्रम के वजह, क्रम अगर आप याद रखोगे सूर्य से उनकी दूरी के अनुसार, तो my very efficient mother just served us nuts, यानी Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और नेपच्यून। प्लूटो को आपको पता है, प्लूटो को क्या कर दिया गया? बाहर कर दिया गया अगस्त 2006 में, जहां पर यह निर्णय लिया गया अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन के द्वारा लिया गया, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन के द्वारा लिया गया। और यह बात पॉइंट याद रखिएगा कि प्लूटो के साथ साथ और किसे किसे ड्वार्फ प्लैनेट यानी बौने ग्रह में रखा गया, तो एक है 2003, 2003 यूबी 313, ठीक। दूसरा है सिरस, दूसरा क्या है? सिरस है, ठीक। दूसरा क्या है आपका? सेरस या सेरस भी बोलते हैं, तो दूसरा क्या है आपका? सेरस है। इनको किसमें रख दिया गया है? ड्वार्फ प्लैनेट में। अगस्त 2006 में यह निर्णय लिया गया। एक और सवाल आपके क्या आ जाएगा कि बुध सबसे नजदीक है और इसको सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने में केवल 88 डेज लगते हैं। और फिर ये सवाल, शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह माना जाता है क्योंकि इसका आकार और आकृति पृथ्वी के ही क्या है? समान है। तो ट्विन किसे कहते हैं? अर्थ का ट्विन किसे कहते हैं? तो Venus is considered as Earth's twin because its size and shape is very much similar to the Earth. तो दोनों का साइज और शेप लगभग एक जैसा है, इसलिए पृथ्वी की जुड़वा ग्रह किसे कहते हैं? वीनस को कहते हैं, शुक्र को कहते हैं। क्लियर हो गया पॉइंट?
कोई बात नहीं श्रीकांत जी, अब जो देख रहे हो वही देख लो। अगला देखिए, हमें पृथ्वी से चंद्रमा का केवल एक ही हिस्सा दिखाई पड़ता है, जिसका कारण क्या है? कारण है पृथ्वी का घूर्णन अवधि और चंद्रमा की घूर्णन अवधि का एक समान होना। ठीक, दूसरा कह रहा है चंद्रमा की घूर्णन अवधि अवधि और परिभ्रमण अवधि का लगभग एक समान होना। क्या हो जाएगा answer? <clears throat> What should be the right answer? What should be the right answer? तो rotation period of earth and the rotation period of the moon being the same. मैंने आपको जब ये सवाल कराया था तो मैंने पीपीटी के ऊपर आपको दिखाया भी था कि जितने समय में पृथ्वी अपने अर्थ पे, अपने एक्सिस पे रोटेट करती है, उतने ही समय में मून भी अपने एक्सिस पे रोटेट करता है। तो अगर आप मेरे सामने खड़े हो और मैं दो सेकंड में इतना घूमा और आप भी दो सेकंड में इतना ही घूम गए, साथ साथ आप मेरा चक्कर भी लगा रहे हो, तो मुझे आपका हमेशा एक ही साइड दिखेगा ना। तो असर्शन रीजनिंग में भी ये क्वेश्चन आ सकता है। असर्शन रीजनिंग में आ जाए तो याद रखना क्यों हम देख पाते हैं एक हिस्सा, क्योंकि पहला सही है, दूसरा सही नहीं है, दूसरा सही नहीं है। ठीक, ठीक है, अरे सॉरी उल्टा हो गया यार। ठीक है, दूसरा क्या है, सही है, ओनली टू, इनकी घूर्णन अवधि और परिभ्रमण अवधि का एक समान होना। ठीक है, चंद्रमा की घूर्णन अवधि उतने ही समय में वो अपने पर रोटेट भी कर लेता है। ठीक, 27 दिन, बिल्कुल ठीक। चंद्रमा को देख लीजिए, समझ लीजिए। पृथ्वी के पास केवल एक उपग्रह है चंद्रमा, इसका व्यास पृथ्वी के व्यास का एक चौथाई है। ठीक, या इतना बड़ा इसलिए प्रतीत होता है क्योंकि ये हमारे धरती के नजदीक है, 384 400 किलोमीटर है। अब इनके आप अगर देखेंगे तो 27 दिन में ये क्या करता है, पृथ्वी का एक चक्कर और लगभग इतने ही समय में ये अपने अक्ष पर भी एक चक्कर पूरा करता है। ठीक है, तो इसलिए हमें क्या होता है, केवल एक साइड दिखाई देता है, केवल एक साइड दिखाई देता है। इसी तरह के कई सारे सैटेलाइट हैं जो एक सर्टेन ऑर्बिट में क्या कर दिए जाते हैं, बैठा दिए जाते हैं। जैसे आईआरएस, एडुसेट, इस पर क्वेश्चन आया हुआ है ctet के अंदर कि एडुसेट क्या है। ये सब क्या है, ये मानव निर्मित उपग्रह हैं, मैन मेड सैटेलाइट है, जबकि ये क्या है, चंद्रमा हमारा नेचुरल सैटेलाइट है। यहां से ये वाला क्वेश्चन आने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी बनती है। ठीक, तो याद रखिएगा कि चंद्रमा की घूर्णन अवधि और परिभ्रमण अवधि का लगभग क्या होना, एक समान होना। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करो भैया। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे टुकड़ों को उल्का पिंड कहते हैं।
और फिर कह रहा है क्षुद्र ग्रह मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच पाया जाता है। The small pieces of stone that revolve around the sun are called meteorites, called meteorites, ठीक है, कॉल्ड मीटियोराइट। बेटा इंग्लिश में भी बताया तो दोनों इन जो इनका क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, the moon's rotation period and orbital period are almost the same, ठीक। चंद्रमा एक चक्कर 27 दिन में लगाता है और उतने ही अपने में भी क्या कर लेता है 27 दिन में, उसका मून का जो रोटेशन पीरियड है और जो उसका रिवॉल्विंग पीरियड है around the sun, around the earth, that is equal. That's why we see only one part of the moon always, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, small pieces of stone that revolve around the sun are called meteorites, बिल्कुल सही बात। दूसरा कह रहा है asteroids are found between the orbits of Mars and Jupiters. क्षुद्र ग्रह कहां पाए जाते हैं? मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं। दोनों कथन क्या है? सही है। इस सवाल के आने की पूरी पॉसिबिलिटी है। मीटियोराइट्स और एस्टेरॉइड्स दोनों को समझ लीजिएगा ध्यान से। जब हम एस्टेरॉइड्स की बात करते हैं, ठीक, तो ये क्या है? ये मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं। अब ध्यान से इस लाइन को दिमाग में बिठा लो। क्षुद्र ग्रह ग्रह के ही भाग होते हैं जो कि कई साल पहले विस्फोट के बाद ग्रहों से टूट कर क्या हो गए थे, अलग हो गए थे। अब अगर आपसे स्टेटमेंट बना दिया जाए कि क्षुद्र ग्रह ग्रह के ही पार्ट हैं तो गलत हो जाएगा? नहीं गलत होगा, ठीक। According to scientist that asteroids are the parts of planet which explode many years back. बेटा सुन तो रहे हो ना, अगर दिख नहीं रहा है तो अभी पीपीटी दूंगा पढ़ लेना, जब ये पीडीएफ दूंगा पढ़ लेना, फिलहाल सुन तो लो बात को, ठीक है। तो ये क्या होगा, ये किसी जमाने में ग्रहों के ही भाग रहे, समहाउ उनमें ब्लास्ट हुआ और ये क्या हो गए, टूट गए, ब्रस्ट होके टूट गए, पर वो उसी दीर्घ वृत्ताकार में, उसी इलिप्टिकल पाथ में सन के अराउंड चक्कर लगा रहे हैं। जबकि मीटियोरॉइड्स जो होते हैं ये सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थर के छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं, स्मॉल पीसेस ऑफ रॉक्स होते हैं जो कि उसके रिवॉल्विंग कर रहे होते हैं, ठीक है। जब ये पृथ्वी के नजदीक होते हैं तो फिर ये क्या होता है, इनमें फ्रैक्शन क्रिएट होता है एयर की वजह से, और ऐसा लगता है कि ये टूटते हुए गिर रहे हैं, पुच्छल तारा वारा जिसको आप बोल देते हो, पुच्छल तारा वारा जिसको आप बोल देते हो, ठीक। अगला देखो क्या कह रहा है, निम्नलिखित में कौन सा सत्य नहीं है? Which of the following statement is not true? Globe को पृथ्वी का वास्तविक लघु प्रतिरूप कहा जाता है। ग्लोब पर देशों, महाद्वीपों और महासागरों को उनके सही आकार में दिखाया जाता है। पृथ्वी अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमती है। और फिर कह रहा है ग्लोब या मानचित्र पर पश्चिम से पूर्व विषुवत रेखा के समांतर खींची गई रेखा या वृत्त को अक्षांश कहते हैं। बताइए क्या हो जाएगा सवाल, क्या हो जाएगा जवाब? What should be the right answer?
तो कौन सा इसमें सही नहीं है? ऑप्शन नंबर सी, पृथ्वी अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम नहीं, वेस्ट टू ईस्ट घूमती है। अब पहला, दूसरा, तीसरे पॉइंट को ध्यान से सुन लो, पेडागोजी में भी काम आएगा। ग्लोब क्या कहलाता है? मिनिएचर मॉडल ऑफ अर्थ कहलाता है। ठीक, क्या कहलाता है? Real miniature model of earth कहलाता है। ग्लोब पर हम देश, महाद्वीप और महासागर के सही आकार बता देते हैं, क्योंकि ग्लोब पर हम लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड में उसको डिफाइन करते हैं। ठीक है, और अ लाइन और circle drawn parallel to the equator from west to east, ठीक, ऑन अ ग्लोब और map is called latitudinal line. यानी जब हम किसी पर, किसी ग्लोब पर या किसी मैप पर वेस्ट टू ईस्ट की तरफ बीचों बीच एक लाइन खींचते हैं, या फिर इधर से जो भी लाइन खींचने जा रहे हैं, ये सारी लाइनें क्या कहलाती हैं? अक्षांश कहलाती हैं। ठीक है, इस तरह की जितनी भी लाइनें होंगी ये सब क्या कहलाएंगी? लैटिट्यूडनल लाइन कहलाएंगी। जबकि ऊपर से नीचे की तरफ, किसी ग्लोब पर ऊपर से नीचे की तरफ जो रेखाएं खींची जाएंगी, जो ध्रुवों पर आकर मिलेंगी हमेशा, ये क्या कहलाएंगी? ये देशांतर कहलाएंगी। ठीक, ठीक है, तो इमेजिनरी लाइन होती है that globe divides into two equal parts, this is known as equator, this is known as equator. ठीक है, northern half of earth is called northern hemisphere. तो आपने सवाल किया था कि इक्वेटर क्या करता है? इक्वेटर अर्थ को दो बराबर पार्ट में डिवाइड कर देता है, इसको कहते हैं हम उत्तरी गोलार्ध, और इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं दक्षिणी गोलार्ध, सदर्न हेमिस्फीयर। इसी तरह से जब हम देशांतर को बांटते हैं तो इधर वाला पार्ट कहलाता है ईस्टर्न हेमिस्फीयर यानी पूर्वी, और इधर वाला कहलाता है वेस्टर्न हेमिस्फीयर यानी पश्चिमी कहलाता है। अब इस पे आगे जो भी लाइन आप इसके पैरेलल खींचोगे वो सारी की सारी क्या कहलाएगी? अक्षांश रेखाएं कहलाएगी। ठीक है, अभी सब बता रहे हैं बेटा, सब बताएंगे। ठीक है, वो सारी की सारी क्या कहलाएंगी? अक्षांश रेखाएं कहलाएंगी। ठीक, अगला देखिएगा, कर्क और मकर रेखा के बीच के क्षेत्र को उष्ण कटिबंध कहते हैं। ठीक, the area between the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn is called torrid zone या हीट जोन भी कह सकते हैं। इस क्षेत्र के सभी अक्षांशों पर सूर्य वर्ष में एक बार दोपहर में सर के ठीक ऊपर होता है। तो कह रहा है कि ए और बी का एक्सप्लेनेशन है, एक्सप्लेनेशन नहीं हो रहा है, ए सही है, बी गलत है, ए गलत है, बी सही है। क्या हो जाएगा जवाब?
What should be the right answer? अब आप लोग इसका आंसर दे रहे हैं सी। अब जरा समझिएगा बात को, क्या कह रहा है भाई कि ये अर्थ है, ठीक, और क्या कह रहा है, कर्क रेखा और मकर रेखा। आपको पता है इमेजिनरी लाइन में ये इक्वेटर आता है, 23 एंड हाफ डिग्री पर नॉर्थ पे ये क्या हो जाती है, कर्क रेखा, और उसी तरह से 23 एंड हाफ डिग्री पर ये क्या हो जाती है, मकर रेखा। ऊपर वाले को बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, नीचे वाले को बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। कह रहा है कि सूर्य का सभी यहां पर जितने भी अक्षांश हैं इन सब पर कम से कम एक बार सिर के ऊपर होता है, बिल्कुल होता है। जब हम, जिसे हम कहते हैं respective motion of sun, sun का आभासी संचलन, तो एक बार तो हर अक्षांश पर इसकी किरण सीधी नहीं पड़ेगी। जब ये यहां से यहां तक आएगा, ये यहां से यहां तक जाएगा, तो सीधी पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी? तभी तो इस पूरे इलाके को साल भर क्या मिलता है, हाई टेम्परेचर मिलता है, मिलता है ना। तो एक बार तो सर के ऊपर होगा, बताया था ना कि खोपड़ी टनटनाएगी जहां भी आप रहेंगे यहां पे, तो इसका मतलब एक्सप्लेनेशन हो रहा है। ए और बी सही है और बी ए का क्या है, सही एक्सप्लेनेशन है। आपने ये गलती दोबारा की है, ठीक है। तो आंसर याद रखिएगा कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, A and B both is true and B is the correct explanation of A, ठीक। इसको तीनों कटिबंधों को ध्यान से सुन लो, तीनों कटिबंधों को ध्यान से सुन लो, ठीक। क्या क्या ताप कटिबंध हैं, क्या क्या हीट जोन्स हैं, ठीक है। कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच सभी अक्षांशों पर सूर्य वर्ष में एक बार दोपहर में सिर के ठीक ऊपर होता है, इसीलिए इस क्षेत्र में सबसे अधिक ऊष्मा होती है, इसलिए इसे हम क्या कहते हैं, उष्ण कटिबंध कहते हैं, टॉरिड जोन कहते हैं। क्यों कहते हैं? At least, at least once a year on all latitudes in between the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. तो सन एक बार सर के ऊपर होता है, इसलिए यहां पर सबसे हीट मिलती है। अगर आप एक एक्टिविटी करें जिसमें आप एक टॉर्च जलाएं और टॉर्च के सामने जो है एक दफ्ती टाइप की चीज रख दें, जैसे जैसे आप उसको टिल्ट करेंगे आप देखेंगे कि किरणें तिरछी होती जा रही हैं। जैसे जैसे आप कर्क रेखा और मकर रेखा से ऊपर या नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो गर्मी उसी हिसाब से क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। क्योंकि क्यों कम होगी? क्योंकि कह रहा है, ध्यान से सुनिएगा क्या कह रहा है, कर्क रेखा तथा मकर रेखा के बाद किसी भी अक्षांश पर दोपहर का सूर्य कभी भी सिर के ऊपर नहीं होता। कब? कर्क रेखा और मकर रेखा के बाद, यानी इस वाले पार्ट में इससे ऊपर और इससे नीचे कभी भी सूर्य सीधा सर के ऊपर नहीं आएगा, क्योंकि अगर यहां तक आएगा तो फिर रेखाएं क्या होंगी, तिरछी पड़ेंगी, और यहां भी क्या होंगी, रेखाएं तिरछी पड़ेंगी। हीट मिलेगी पर उस हीट के अंदर इंटेंसिटी कम होगी, इंसोलेशन कम होगा। इंसोलेशन क्या होता है? इंसोलेशन होता है इनकमिंग सोलर रेडिएशन, जिसको आप क्या कहते हो, सूर्याताप कहते हो या आतपन कहते हो। क्या कहते हो? आतपन कहते हो। तो आतपन की मात्रा इक्वेटर से ऊपर जाते जाते धीरे धीरे क्या होती जाती है, घटती चली जाती है। इसलिए यहां तक सनलाइट होने के बावजूद भी यहां बर्फ जमी रहती है, पूरे छह महीने का दिन पड़ता है तो पिघल जाना चाहिए था, पर हीट में वो इंटेंसिटी नहीं होती। हाई गर्मी वहां पे इतनी गर्मी नहीं पड़ रही होती है कि वहां पे हाई गर्मी हाई गर्मी चिल्लाया जाए, ठीक। तो यही बात वो कह रहा है कि कर्क रेखा और मकर रेखा के बाद किसी भी अक्षांश पर the midday sun never shines overhead on any latitude beyond the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. तो यहां पर इस वाले को हम कहते हैं शीतोष्ण, यानी ठंडा और गर्म हर तरीके की चीज होती है, ठीक है। कहां कहां पे कहते हैं इसको? उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा और उत्तरी ध्रुव वृत्त, ठीक, यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ आर्कटिक सर्कल जिसको बोलते हो। और उसके बाद वाले को कहते हैं शीत कटिबंध, फ्रिजिड जोन कहते हैं, जो कि उससे ऊपर होता है। इसका मतलब यहां पर आपका क्या बनेगा, उष्ण कटिबंध, यहां पर आपका क्या बनेगा, tropic zone, torrid zone sorry, और इसके ऊपर 66 तक, यहां तक इस बीच का जो हिस्सा है यह कहलाएगा शीतोष्ण। ये क्या कहलाएगा, शीतोष्ण कहलाएगा। और फिर ये वाला जो हिस्सा है ये आपका क्या कहलाएगा, शीत कटिबंध कहलाएगा। आ गई बात समझ में? आ गई बात समझ में? इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं आर्कटिक। इसको क्या बोलते हैं, आर्कटिक सर्कल। और इस वाले को क्या बोलते हैं, अंटार्कटिक सर्कल। क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? अगला देखिएगा, देशांतर रेखाओं के संबंध में, देशांतर रेखाओं के संबंध में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सत्य नहीं है बताना है। Which of the following is not true, is not true regarding longitudinal lines. ठीक, knowledge of longitudinal lines necessary to know the exact location of place. मैंने आपको समझाया था एनसीईआरटी फिल्टर में। बताइए, किसी स्थान की सही स्थिति जानने के लिए देशांतर रेखाओं का ज्ञान आवश्यक है। ठीक, <clears throat> फिर कह रहा है देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी ध्रुवों की तरफ बढ़ने पर घटती जाती है और ध्रुवों पर शून्य हो जाती है। अक्षांश रेखाओं की तरह देशांतर रेखाओं की लंबाई भी समान होती है। फिर कह रहा है जीरो डिग्री देशांतर रेखा को प्राइम मेरिडियन कहा जाता है। क्या इसमें गलत है? क्या गलत है इसमें? ऑप्शन नंबर सी गलत है ना। देशांतर रेखाओं की लंबाई समान होती है पर अक्षांश रेखाओं की लंबाई समान नहीं होती। सुन लो ध्यान से, अगर हम इसको अर्थ मान लें, ठीक, अक्षांश रेखा क्या होती है, हमने एक क्या कर दिया, जीरो डिग्री बना दिया। अब इसके पैरेलल हम ऊपर खींचते चले जाएंगे ध्रुवों तक। यहां तक वाला जो सर्कल, ये जो सर्कल है वो इस सर्कल का एग्जैक्ट वन फोर्थ है। तो हम 360 को जब हम वन फोर से डिवाइड करेंगे तो ये 90 डिग्री आ जाएगी। इसलिए इसे बोला जाता है नॉर्थ पोल, उत्तरी ध्रुव बोला जाता है या उत्तरी ध्रुव वृत्त बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं? दक्षिणी ध्रुव वृत्त बोलते हैं। इसके बीच में कुछ इमेजिनरी लाइंस है 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ, जो कि कर्क रेखा है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ठीक। यहां पर क्या है, 23 एंड हाफ पर क्या है, साउथ में मकर रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है। इसके अलावा यहां पर 66 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ में इसे हम क्या बोलते हैं, आर्कटिक वृत्त बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आर्कटिक वृत्त बोलते हैं। और इस वाले को हम क्या बोलते हैं, अंटार्कटिक वृत्त बोलते हैं, अंटार्कटिक वृत्त बोलते हैं। क्लियर है पॉइंट ये? अब इसके बीच में इस वाले लाइन से ये वाली लाइन छोटी होगी या बड़ी होगी, बताइए? छोटी होगी या बड़ी होगी, बताइए? छोटी होगी या बड़ी होगी? आ गई बात समझ में? तो अक्षांश रेखाओं की लंबाई ध्रुवों की तरफ बढ़ते हुए छोटी होती चली जाती है, लेकिन अगर आप देशांतर रेखा खींचेंगे तो वो क्या है, किसी भी बॉल को आप ऊपर से नीचे की तरफ काटोगे तो ये हमेशा क्या होंगी, बराबर होंगी, ठीक। और ऐसे में किसी जगह की एग्जैक्ट लोकेशन जानने के लिए आपको लैटिट्यूड के साथ लॉन्गिट्यूड भी चाहिए होता है, अक्षांश के साथ देशांतर भी चाहिए होता है। तो यहां कह रहा है अक्षांश रेखाओं की तरह देशांतर रेखाओं की भी लंबाई समान होती है, तो ये वाला पॉइंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। सही स्थिति जानने के लिए देशांतर रेखाओं का ज्ञान आवश्यक है। अक्षांश के साथ देशांतर रेखाओं का भी ज्ञान होना चाहिए। इनके बीच की दूरी ध्रुवों के बढ़ने पर घटती जाती है, क्योंकि यहां से तुम सर्कल शुरू किए थे जो, वो देखो अंत में आते आते ध्रुवों पर मिलना ही मिलना है उसको, है ना, तो वो क्या होती है, घटती जाती है। और जो जीरो डिग्री है, जो मेन है, उसे हम क्या बोलते हैं, प्राइम मेरिडियन बोलते हैं, जो ये वाली है जीरो डिग्री, जो कि आपकी लंदन के पास ग्रीनिच से जाती है। लंदन के पास किससे जाती है, ग्रीनविच या ग्रीनिच से जाती है। क्लियर हो गया पॉइंट। अच्छा, बिहार वालों भाई एस्टेट का बैच शुरू हो रहा है आपका तेईस तारीख से ना, तेईस अगस्त से शुरू हो रहा है, आप इनरोल कर सकते हैं। अट्ठारह सौ चालीस रुपए का बैच है, इनरोल कर लीजिए। अगला सवाल देखिए, इसमें आप लोगों को होती है कंफ्यूजन, इसको क्लियर कर लेते हैं। क्या कह रहा है, पृथ्वी, बेटा अभी ना ये सब लास्ट में पूछ रहे ना, अभी पढ़ाने दो बेटा। The earth rotates 360 degree in about 24 hours. पृथ्वी 24 घंटे में कितना घूम लेती है भैया, 360 डिग्री घूम जाती है। 24 घंटे में पृथ्वी कितना घूम जाती है, 24 आवर्स में 360 डिग्री घूम जाती है। ठीक, एक घंटे में कितना घूमेगी, 15 डिग्री घूमेगी। एक घंटे में कितना घूमेगी, 15 डिग्री घूमेगी, बिल्कुल ठीक है। कह रहा है इस प्रकार जब ग्रीनविच में दोपहर को 12 बजेगा, जब प्राइम मेरिडियन जो है ये वाली लाइन, यहां पर दोपहर का 12 बजेगा, तो ग्रीनिच से 30 डिग्री पूर्व की तरफ यानी इधर की तरफ समय कितना होगा, दो बजे दोपहर हो रहा होगा, दस बजे सुबह हो रहा होगा, दो बजे सुबह मतलब रात का दो बज रहा होगा या दस बजे का अपराह्न होगा। तो क्या हो जाएगा आंसर, टेन टू पी एम अपराह्न। ठीक, अब इसको समझ लो ध्यान से, नहीं तो यहां का सवाल आएगा गलत करोगे। ठीक है, आधे लोगों को ज्योग्राफी में दिक्कत इसलिए होती है कि इमेजिनेशन नहीं काम कर रहा होता है। जैसे अभी देशांतर रेखाओं में किसी ने बोला कि नहीं समझ में आ रहा है, मैंने आपको इसीलिए एनसीईआरटी फिल्टर पढ़ा रहा था, तो एक एक पॉइंट समझा रहा था। आपके हाथ में अगर मैं एक गेंद दे दूं और उसको बोलूं इस गेंद के दो टुकड़े कर दो, तो या तो दो टुकड़ा ऐसे करोगे या दो टुकड़ा ऐसे करोगे। अगर ऊपर से करो, चाहे ऐसे काटो या ऐसे काटो या इधर से काटो इधर से काटो, वो हमेशा गोला क्या होगा, बराबर। इसीलिए सारे देशांतर रेखाएं क्या होती हैं, बराबर एक जैसी होती हैं। और उसको मिलना उस पॉइंट से नीचे वाले पॉइंट पे है, तो सबको एक जगह आकर क्या होगा, अंत में मिलना होगा। ठीक, पृथ्वी आपकी घूमती है वेस्ट टू ईस्ट, और पृथ्वी अगर आप ग्लोब पे देखोगे तो आपका जो अर्थ है वो कुछ ऐसा है, मतलब टिल्टेड है। कितना टिल्टेड है भाई, तो अपने ऑर्बिटल प्लेन से 66 एंड हाफ डिग्री झुका हुआ है और अपने एक्सिस से कितना झुका है, तो 90 में से ये घटाओगे, ये सर्कल कितना हो गया, तो ये कितना हो जाएगा, 23 एंड हाफ हो जाएगा। अब आप एक बात बताइए, अगर पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की तरफ घूम रही है तो सूरज ज्यादा जल्दी पूर्व वाले हिस्से को दिखेगा या पश्चिम वाले को दिखेगा? सूरज ज्यादा जल्दी किसको दिखेगा, पूर्व वालों को दिखेगा या फिर पश्चिम वालों को दिखेगा? बताइए। देखो कोई कह रहा है वेस्ट वालों को। <clears throat> तुम पूर्व में खड़े हो, मैं पश्चिम में खड़ा हूं, तुम्हारे बगल में एक टॉर्च जला दिया जाए तो ज्यादा रोशनी तुमको मिलेगी कि हमको मिलेगी? ईस्ट वाले को मिलेगी ना, ईस्ट वाले को मिलेगी ना। इसका मतलब ये हिस्सा ज्यादा जल्दी सनलाइट पाएगा बजाय इस हिस्से के। और कह रहा है बीच वाला जो रेखा है ये है जीरो डिग्री और इससे 30 डिग्री पूर्व में है, यानी यहां पर कोई रेखा है जो 30 डिग्री है, तो 30 डिग्री वाले को तो जल्दी मिल गया ना। तो अगर यहां पर 12 बज रहा होगा तो इसको तो और जल्दी मिल रहा होगा, इसको तो और जल्दी मिल रहा होगा, तो इधर समय क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? समय क्या होगा, प्लस होगा। ठीक है, तो अगर यहां 12 बज रहा होगा इसका मतलब वहां पे 12 बजे की स्थिति पहले ही हो चुकी है, है ना। तो यहां पर समय हमेशा क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो यहां पर 2 घंटा और जुड़ जाएगा, इसका मतलब 2 पीएम हो जाएगा, 2 पीएम हो जाएगा। मैंने ऐसा ही आपको सवाल कराया था। हाँ, एक चीज एकदम सिंपल भाषा में याद रखिएगा, ऐसे कर लीजिए, इसको बना लीजिए 0 डिग्री, इधर समय हमेशा प्लस होगा, इधर हमेशा क्या होगा, माइनस होगा। अगर 0 डिग्री पे 12 बज रहा है और यहां से 30 डिग्री बाद पूछ रहा है तो 15 डिग्री पे 1 घंटा क्या हो जाता है, प्लस। तो 30 डिग्री पे कितना हो जाएगा, 2 घंटा प्लस हो जाएगा। अगर यही पूछा होता कि 0 डिग्री से इधर की तरफ यानी वेस्ट की तरफ है, 30 डिग्री वेस्ट पूछ लेता तो 2 घंटे आप माइनस कर देते, यानी ये अभी और बाद में उस स्थिति में पहुंचेगा। ठीक है, अगला सवाल देखिए, पृथ्वी की धुरी जो एक काल्पनिक रेखा है अपने कक्षीय तल से 66 एंड हाफ डिग्री का कोण बनाती है। The axis of earth which is an imaginary line makes an angle of 66 and half degree with its orbital plane. और फिर कह रहा है ग्लोब पर दिन और रात को अलग करने वाले वृत्त को प्रदीप्त वृत्त कहते हैं। ठीक, सर्कल ऑफ एलिमिनेशन कहते हैं। That divides the day from the night on the globe is called circle of elimination. बताइए, बताइए क्या हो जाएगा जवाब?
तो ऑप्शन नंबर सी सही है, बिल्कुल सही है। ठीक, एक स्थिति मान लो जिसमें सूर्य जो है वो ऐसे है, यहां पर है कहीं ब्रह्मांड में, और उसके सामने हमारी पृथ्वी है। ठीक, इस पृथ्वी पर एक ऐसा पार्ट, एक ऐसा पोर्शन आएगा जहां पर अगर पृथ्वी गोल है और गोल भाग का चेहरा तुम्हारे सामने रख दिया जाए, तुम सूरज हो तो तुम आगे वाला पार्ट देख रहे होगे, पर एक सर्टेन पार्ट के बाद वो सनलाइट नहीं दिखेगी। तो आधे जगह सूर्य का प्रकाश होगा और आधे जगह सूर्य का प्रकाश नहीं होगा। तो ऐसा एक जो रेखा बनती है, ऐसी एक जो सर्कल बनती है, उसे हम कहते हैं सर्कल ऑफ एल्यूमिनेशन। एल्यूमिनेशन का मतलब हो गया एल्यूमिनाइट हो जाना, प्रकाशित हो जाना। कैसे प्रकाशित हो जाना? सूर्य के प्रकाश से। तो उस सर्कल को क्या बोलते हैं? प्रदीप्त वृत्त बोलते हैं। वो क्या कहता है कि इस पार्ट में डे होगा, इस पार्ट में नाइट होगा। अब जैसे जैसे ये घूम कर पहुंचेगा तो यहां पर धीरे धीरे डे आता जाएगा और ये पीछे जाएगा तो यहां पर धीरे धीरे नाइट होता जाएगा। ये पूरी प्रक्रिया 24 घंटे में क्या हो जाती है? चेंज हो जाती है। इसीलिए उसे हम क्या बोलते हैं? अर्थ्स डे बोलते हैं, पृथ्वी दिन बोलते हैं। सूर्य के पूरे किनारे, सूर्य अब पृथ्वी का अपने अक्ष पर 24 घंटे में एक चक्कर पूरा कर लेने का जो समय है 24 घंटे का, उसे हम क्या बोलते हैं? पृथ्वी दिन बोलते हैं, अर्थ्स डे बोलते हैं। ठीक है, इसको आप ऐसे समझ लीजिए कि यहां पर आप देख पा रहे होंगे इस पार्ट में अंधेरा है, इस पार्ट में उजाला है, यहां सन की लाइट पड़ रही है, यहां नहीं पड़ रही है। तो ये जो आपको सर्कल बनता दिख रहा है, ये सर्कल इस पॉइंट पर क्या कहलाएगा? सर्कल ऑफ एल्यूमिनेशन कहलाएगा। क्या कहलाएगा इस पॉइंट पर? सर्कल ऑफ एल्यूमिनेशन कहलाएगा। ठीक है, उसी तरह से पृथ्वी अपने ऑर्बिटल प्लेन से, अगर ये चीज सीधा होती तो यहां पे बिल्कुल ऐसे ये 90 डिग्री का एंगल बन रहा है ना, ये एंगल 90 डिग्री का बन रहा है ना, पर पृथ्वी सीधी नहीं है। पृथ्वी क्या है? ऐसे है, तिरछी है। तो कह रहा है इस वाले से ये एंगल कौन सा है, तो ये एंगल कितना है? 66 एंड हाफ, और अपने एक्सिस से कितना है? 23 एंड हाफ। मैं फिर से बता रहा हूं आपको, ध्यान से समझ लीजिएगा। अगर लिखा हो एग्जाम में, एग्जाम में मान लो कल पेपर में, परसों आएगा पेपर में, अगर लिखा होगा कि ऑर्बिटल प्लेन से, अपने कक्षीय तल से, क्या लिखा होगा? ऑर्बिटल प्लेन से, तो हमेशा याद रखना ऑर्बिटल प्लेन से अर्थ का जो डिग्री बनेगा वो 66 एंड हाफ बनेगा। ठीक है, और अपने अक्ष पर पूछे ऑन इट्स ओन एक्सिस, वैसे वो ctet में पूछते नहीं है, अगर कहे अपने अक्ष पे कितना झुकी है पृथ्वी तो होगा 23 एंड हाफ। क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? बोलो, क्लियर है पॉइंट?
<coughs> क्लियर है पॉइंट? ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से क्या दिन और रात तथा ऋतुओं में परिवर्तन संभावित करता है? ठीक, इनमें से वो कौन सी चीज है जो दिन और रात को परिभाषित करता है और ऋतुओं में परिवर्तन को परिभाषित करता है? क्रमशः दिन और रात के लिए पृथ्वी के घूर्णन और ऋतुओं में परिवर्तन के लिए परिक्रमण होता है। फिर कह रहा है पृथ्वी के परिक्रमण और घूर्णन, सिर्फ पृथ्वी का घूर्णन या सिर्फ पृथ्वी का परिक्रमण, क्या हो जाएगा आंसर? यार मैं कह रहा हूं कि रुक जाओ अभी, ये सब मैं जवाब अभी इस बात का नहीं दूंगा, दो घंटे में बहुत कुछ पढ़ाना है, समझ नहीं रहे हो बात को। मैं सब बता दूंगा आप लोगों को, अभी फिलहाल पढ़ लेने दीजिए, अभी कॉपी पेस्ट मत करिए, बाद में आप क्लास के बाद कमेंट दे दीजिएगा, मैं दे दूंगा जवाब। तो ए हो जाएगा आंसर, बिल्कुल ठीक है, ए हो जाएगा, रोटेशन और रेवोल्यूशन, रोटेशन और रेवोल्यूशन। पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना क्या कहलाता है? घूर्णन कहलाता है, रोटेशन कहलाता है। इस वाले पॉइंट में जहां पर आप देख रहे हो कि अभी रात है और यहां पर दिन है, जब ये अपने अक्ष पे घूमेगा तो थोड़े दिन बाद यहां पर क्या हो जाएगा, दिन हो जाएगा, और यहां पर क्या हो जाएगी, रात हो जाएगी, पूरा पोजीशन चेंज हो जाएगा। ये किसकी वजह से हो रहा है? ये हो रहा है रोटेशन की वजह से। ये किसकी वजह से हो रहा है? घूर्णन की वजह से। हिंदी में घूर्णन के लिए परिभ्रमण भी लिखा होता है, परिभ्रमण भी लिखा होता है, ठीक, परिभ्रमण भी लिखा होता है। और ऋतुओं में परिवर्तन होता है परिक्रमण से। वो क्या होता है? जब पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ क्या करती है, दीर्घवृत्ताकार में, इलिप्टिकल पाथ में क्या करती है, घूमती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, परिक्रमण कहते हैं, रेवोल्यूशन कहते हैं, चारों तरफ घूमना। ठीक, रेवोल्यूशन में कुछ स्टेजेस आती हैं, इस तरह की स्टेजेस आती हैं जहां पर बीच में आप ये देख रहे हो ये सन है और ये चार स्टेज बताई गई है जिसके हिसाब से पृथ्वी में ऋतुओं में परिवर्तन होता है। ठीक, दो स्थितियां ऐसी हैं जहां पर उत्तरी अयनांत और दक्षिणी अयनांत होता है, यानी समर सोलिस्टाइस होता है और विंटर सोलिस्टाइस होता है। उत्तरी अयनांत होता है ट्वेंटी फर्स्ट जून को, ठीक है, और जो विंटर सोलिस्टाइस होता है वो होता है ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को। ये वो तिथियां हैं जहां पर क्या होता है, सूर्य की किरणें सीधे सीधे कहां पड़ रही होती हैं, आपके इक्विनॉक्स का जिसको समय बोलते हैं, ठीक ठीक है, ऊपर के जो हैं विषुव वाले समय उसे हम इक्विनॉक्स बोलते हैं, जहां पर सीधे सीधे किरणें जो है वो इक्वेटर पे पड़ रही होती हैं। उसके बाद इक्वेटर से होते हुए ये कहां चली जाती हैं, ऊपर और नीचे नॉर्थ और साउथ की तरफ, ठीक। तो साउथ पे जब जाएंगी तो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पे पड़ेंगी, यानी मकर रेखा पर पड़ेंगी, मकर रेखा पर पड़ेंगी यहां पर। तब उत्तरी ध्रुव गोलार्ध में क्या होगा, विंटर आ जाएगी। उत्तरी गोलार्ध में क्या हो जाएगा, विंटर आ जाएगी। देखो कब हो रहा है ये, 22 दिसंबर को। उत्तरी गोलार्ध में विंटर, दक्षिणी गोलार्ध में क्या हो जाएगा, जब सन यहां पर दे रहा है लाइट सारी, तो दक्षिणी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु आ जाएगी। इसीलिए तुम पढ़ते हो कि ऑस्ट्रेलिया क्या करता है, क्रिसमस का त्योहार, ऑस्ट्रेलिया क्रिसमस का त्योहार गर्मियों में मनाता है। क्रिसमस का त्योहार किसमें मनाता है, गर्मियों में मनाता है, जबकि पूरी दुनिया जो है वो सर्दी में मना रही होती है। क्यों? क्योंकि विंटर सॉलिस्टाइस हो चुका होता है, ठीक। फिर वापस से ये कंडीशन यहां आएगी, दोबारा से जीरो डिग्री पर इसकी लाइट पड़ेगी और फिर ये ऊपर की तरफ जाएगा तो उत्तरी अयनांत हो जाएगा, जो डेट क्या है, ट्वेंटी फर्स्ट जून है। अब यहां आ गया तो सीधी सी बात है, सनलाइट इधर ज्यादा पड़ेगी, इधर कम पड़ेगी, तो उत्तरी गोलार्ध में क्या हो जाएगा, समर आ जाएगा। उत्तरी गोलार्ध में समर आ जाएगा, दक्षिणी में क्या आ जाएगा, विंटर शुरू हो जाएगा। और इनके बीच में जब दो बार ये स्थिति, एक बार यहां से यहां वापस और यहां से यहां वापस में दो बार ये स्थिति आती है जब सूर्य की लाइट सीधे सीधे तौर पे इक्वेटर पर पड़ती है, सबसे लंबा दिन होता है, सॉरी बराबर हो जाते हैं दिन और रात, ये हो जाता है 21 मार्च और 23 सितंबर को। 21 मार्च में उत्तरी गोलार्ध में आ जाता है बसंत ऋतु, जिसको इंग्लिश में हम क्या कहते हैं, जिसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, इंग्लिश में हम कहते हैं स्प्रिंग, और साउथ में क्या आ जाता है आपका ऑटम। तो ऋतुओं में परिवर्तन किस गति पर निर्भर करता है? ऋतुओं में परिवर्तन निर्भर करता है परिक्रमण पे, और दिन और रात का जो परिवर्तन है वो किस पर निर्भर करता है, वो करता है घूर्णन गति पे। ठीक, यहां से आपका सवाल आता ही आता है, यहां से आपका क्वेश्चन आता ही आता है। ठीक, अगला देखिएगा, जब हम पृथ्वी का अध्ययन करना चाहते हैं तो ऐसी स्थिति में ग्लोब का प्रयोग काफी उपयोगी होता है। जब आप अर्थ को स्टडी करना चाहते हैं, ठीक है, जब आप अर्थ को स्टडी करना चाहते हैं तो ऐसी स्थिति में ग्लोब का प्रयोग काफी उपयोगी होता है। दूसरा कह रहा है मानचित्रों से हमें एक ग्लोब की अपेक्षा ज्यादा जानकारी प्राप्त होती है। बताइए, ये पेडागॉजी में भी पूछा जा सकता है, ये पैडा में भी पूछा जा, कल पेडागॉजी की क्लास होनी है आपकी, कल एकदम समझ लीजिए पंद्रह नंबर तो फिक्स है कल की क्लास से, कल की क्लास छोड़िएगा मत, कल आपकी शाम से छह बजे से पेडागॉजी लूंगा, पंद्रह नंबर फिक्स है कल की क्लास से।
When we want to study the entire earth, the use of a globe is very useful in such situation. और ये बात बिल्कुल सही है, मैप हमें ज्यादा इंफॉर्मेशन देते हैं ग्लोब से, तो दोनों स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। दोनों स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ग्लोब का आपने पढ़ ही लिया कि उसे मिनिएचर मॉडल कहते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। पृथ्वी की सतह के दो मुख्य भाग हैं, महाद्वीप और महासागरी घाटियां। महाद्वीपों और महासागरों की एक दूसरे से अलग एक स्वतंत्र सीमा होती है। फिर कह रहा है कि समुद्री जल का स्तर हर जगह समान होता है। इसको इंग्लिश में समझना जरूरी है। The level of sea water remains the same everywhere, उसको समान माना गया है। और फिर है भूमि की ऊंचाई समुद्र के स्तर से मानी जाती है, जिसे शून्य माना जाता है। जब भी हम सी लेवल की बात करते हैं तो हम इसे जीरो मान लेते हैं, हम इसे जीरो मान लेते हैं और इसके ऊपर हम क्या करते हैं, समुद्र की, समुद्र तल से किसी भी जगह की ऊंचाई मापते हैं। समुद्र तल से किसी भी जगह की ऊंचाई मापते हैं। ठीक, क्या हो जाएगा जवाब, क्या हो जाएगा जवाब? तो सुनो ध्यान से, ये ऐसे हिंदी वालों तुम लोगों से ये गलती होगी क्योंकि ट्रांसलेशन यही आएगा। तुमको लग रहा है कि समुद्री जल का स्तर हर जगह समान रहता है, तुम्हें लग रहा है कि पानी की बात हो रही है कि पानी कैसे एक जगह हो सकता है समान। यहां पे सी लेवल की बात हो रही है। यहां आंसर नंबर बी होगा। क्यों होगा? बी को जरा ध्यान से पढ़ो, पहले भी करा रखा है, ये बता भी रखा है। क्या लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर बी में? महाद्वीपों और महासागरों की एक दूसरे से स्वतंत्र सीमा है। महाद्वीप अलग-अलग जगह पर हैं, पर ऐसा तो है नहीं कि महाद्वीप आपस में जुड़े नहीं हैं। यूरोप और एशिया आपस में जुड़े हैं ना, यूरेशिया बोलते हो ना उस पार्ट को। महासागर सारे के सारे महासागर क्या हैं, आपस में कनेक्टेड हैं। ऐसा तो है नहीं कि यहां तक पैसिफिक है, यहां तक अटलांटिक है, वो पानी इसमें आके भी तो मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। महासागरीय जल का संचरण तो हर समय होता रहता है, महासागरीय जल का संचरण तो हर समय हो रहा होता है। तो बी वाला ऑप्शन क्या है यहां पर, गलत है। अब ये तीनों लाइनों को ध्यान से समझ लीजिए। दो मुख्य कॉन्टिनेंटल मास और ओशनिक मास। आपने फिगर देखा होगा, ठीक है, आपने एक फिगर देखा होगा, ऐसा वाला, ये वाला, तो ये कॉन्टिनेंटल मास है, ये ओशनिक मास है, ठीक है, ये क्या है, ओशनिक मास है। तो महाद्वीपीय संतति और महासागरीय संतति, महासागर की घाटियां और महाद्वीप, बिल्कुल ठीक। समुद्री जल का स्तर हर जगह एक समान होता है, जिसको हम कहते हैं क्या, उसे हम कहते हैं कि वाटर जो होता है सी लेवल का, वो हर जगह क्या होता है, एक जगह पे। समुद्री जल का तल सभी जगह पर एक समान होता है। The level of sea water remains the same everywhere. अब किसी जगह की ऊंचाई, जैसे मैं आपसे पूछूं कि दिल्ली की हाइट सी लेवल से कितनी है, सी लेवल से कितनी है, तो मापने का कोई तरीका होगा ना। अगर मैं आपसे बोलूं कि ये सी लेवल है, यहां दिल्ली है, तो आप इस हाइट को मापोगे ना ऐसे कि कितने ऊंचाई पर है दिल्ली सी लेवल से। लेकिन अगर यही मैं आपसे कह दूं कि मनाली, तो वो नेचुरल है, दिल्ली से और ऊपर होगा, तो ये ऊंचाई कैसे नापेंगे, कोई तो स्टार्टिंग पॉइंट होगा। तो इसलिए समुद्र तल से मापा जाता है और उसे जीरो माना जाता है। तो जब हम जीरो से हाइट मानते हैं <coughs> तो हम कहते हैं दिल्ली की हाइट इतने मीटर है, मनाली की हाइट इतने मीटर है, ठीक है। तो दो बातें दिमाग में रखिए, समुद्री जल का तल सभी जगह एक समान होता है, ठीक है। दूसरा क्या है, समुद्र तल से मापा जाता है, जिसे हम शून्य मानते हैं, ठीक है, शून्य मानते हैं। अगला देखिएगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. उत्तरी अमेरिका भूमि की एक बहुत ही संकीर्ण पट्टी के द्वारा दक्षिणी अमेरिका से जुड़ा हुआ है। इसे पनामा का स्थल डमरू मध्य कहते हैं, इस्थमस कहते हैं, ठीक, इस्थमस कहते हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें यह लिख दिया था कथनों में कौन सा सत्य है ना, ठीक है भाई, ऐसे छो, हाँ जो समझा रहे हैं वो मत समझना, सत्य नहीं है। लो अब ठीक है, कमाल ही हो गया भाई। चलिए बताइए, तो कह रहा है North America is linked to South America by a very very narrow strip of land called the Isthmus of Panama. ठीक, एक लैंडमास है और फिर एक दूसरा लैंडमास है, तो यहां तक आते आते ये नैरो हो गया, तो ये फिगर कैसी बन गई, डमरू जैसी बन गई, इसलिए इसको हिंदी में डमरू मध्य कहा जाता है। ये डमरू का क्या है, मध्य है ना, इसलिए इसे क्या बोलते हैं, डमरू मध्य बोलते हैं। और कह रहा है यह महाद्वीप पूरी तरह से उत्तरी और पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है। क्या हो जाएगा आंसर? दोनों सही है। क्या हो जाएगा आंसर? दोनों सही है। अगर आप इसको ऐसे कर दो, यहां से जीरो डिग्री देशांतर, यहां से आप जीरो डिग्री इक्वेटर कर दो, तो जो उत्तरी अमेरिका है वो पूरी तरह से आपको यहां पर मिलेगा, यानी कौन से? नॉर्थ वेस्ट में। तो वही कह रहा है पश्चिमी गोलार्ध में और नॉर्थ में, ठीक है, वेस्टर्न हेमिस्फीयर में। मैपिंग वाले क्वेश्चन में ये वाला पॉइंट आप जरूर से देख के जाइएगा, ठीक है। इस्थमस पे और वाटर बॉडी पे सवाल आता है, ठीक। वाटर बॉडी जो है उसे हम स्ट्रेट बोलते हैं, ठीक है। वाटर बॉडी को क्या बोला जाता है? वाटर बॉडी को बोला जाता है स्ट्रेट, हिंदी में कहते हैं जल संधि, जहां पर दो जल राशियां क्या होती हैं, आपस में मिल रही होती हैं। Strait is a narrow passage of water connecting two large water bodies. जल संधि दो वाटर बॉडी को कनेक्ट करती है, जैसे भारत और श्रीलंका के बीच में पाक स्ट्रेट है, पैसिफिक और अटलांटिक को बेरिंग स्ट्रेट जोड़ती है। उसी तरह से स्थल संधि में इस्थमस कहलाता है, जहां पर नैरो स्ट्रिप से दो कॉन्टिनेंटल मास या दो लैंड मासेस जुड़ते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं? Narrow strip of land joining two land masses. ये पॉइंट याद रखना, इस्थमस दो लैंड मासेस को जोड़ते हैं, स्ट्रेट दो वाटर बॉडी को जोड़ती है। उल्टा लिख देगा, जल्दी जल्दी में करके आ जाओगे गलत, ठीक है। तो ध्यान से फिर से सुन लो, इस्थमस दो लैंड मासेस को जोड़ती है, स्ट्रेट दो वाटर बॉडी को जोड़ती है। क्लियर है पॉइंट? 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 ठीक, चलिए अब ये वाले मैप पे देखिए क्वेश्चन बन सकता है, मैं आपको बता देता हूं, आपकी एनसीईआरटी में ये मैप बना हुआ है, ठीक है। जैसे मैंने नॉर्थ अमेरिका को बना दिया, अब अगर आप इसमें एक यहाँ पे जीरो डिग्री ऐसे बीचों बीच खींच दीजिए और एक आपको जीरो डिग्री यहां दिख रही है, तो आप बताइए उत्तरी अमेरिका पूरी तरह से नॉर्थ और वेस्ट में आएगा कि नहीं आएगा? सही नहीं आ रहा है यार, बच्चे बार बार कह रहे हैं, देख लो एक बार, नॉर्थ वेस्ट में आएगा ना? आएगा ना। उसी तरह से पूरी तरह से आप देखो ये ऑस्ट्रेलिया कहाँ है? सदर्न हेमिस्फीयर में है, ठीक, सदर्न हेमिस्फीयर में पूरी तरह से क्या है? सदर्न हेमिस्फीयर में, और ईस्ट में भी थोड़ा बहुत पार्ट इसका हम मान सकते हैं, ये यहां आ जाएगा, ठीक। ये तीन रेखाएं हैं, ये तीन रेखाएं हैं, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn. तीनों रेखाएं तुम्हें कौन से कॉन्टिनेंट से होते हुए गुजरते हुए दिख रही हैं?
तीनों रेखाएं कौन से कॉन्टिनेंट से होते हुए गुजरते हुए दिख रही हैं? अफ्रीका से दिख रही है ना, यहां से भी जा रही है, यहां से भी जा रही है, यहां से भी जा रही है। एक सवाल आपका यहां से बन जाएगा, ठीक है, एक सवाल आपका यहां से बन जाएगा। Tropic of Cancer, Tropic of Equator, Tropic of Capricorn कौन से कॉन्टिनेंट को टच नहीं कर रहा है? कौन से कॉन्टिनेंट को टच नहीं कर रहा है? यूरोप कॉन्टिनेंट को टच नहीं कर रहा, कर रहा है? नहीं कर रहा है। यूरोप और एशिया यूराल माउंटेन से क्या हो रही है? अलग हो रही है। तो यूरोप और एशिया को क्या अलग करता है? यूराल माउंटेन अलग करता है। कर रहा है, दिख रहा है मैप के अंदर है, ठीक है, ये क्वेश्चन आ जाएगा। ऑस्ट्रेलिया को हम क्या कहते हैं? द्वीपीय महाद्वीप कहते हैं, क्योंकि चारों तरफ से पानी से घिरा है, तो ये क्या कहलाता है? आइसलैंड या आइलैंड कॉन्टिनेंट कहलाता है, ठीक, आइलैंड कॉन्टिनेंट कहलाता है, ठीक है। तो यूरोप से ना कर्क रेखा गुजरती है, ना मध्य रेखा मतलब भूमध्य रेखा गुजरती है, ना ही आपकी मकर रेखा गुजरती है, ठीक है। इतने सवाल यहां से आपके बन सकते हैं, ठीक, इतने सवाल यहां से आपके बन सकते हैं। इस मैप को अच्छे से देख के जाइएगा। अगला सवाल देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है बताना है, इज फॉल्स। महासागरी जल सदैव गतिशील रहता है, हर समय चलता रहता है। ज्वार भाटा तरंगे महासागरीय धाराएं इस गतिशील गतिशीलता को बनाए रखती हैं। फिर कह रहा है प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है और यह आधी पृथ्वी पर फैला हुआ है। और फिर कह रहा है पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मेरियाना ट्रेंच है जो कि पैसिफिक ओशन में है। देखिए नॉर्मली मैं बोलता नहीं शेयर वेयर करने के लिए, शुरू में बोल देता हूं एक बार, पर जब 1900 पार करा दियो तो 2000 टच करा दो यार, हमको भी अच्छा लगेगा थोड़ा। हिंदी में बता तो रहे हैं यार, हिंदी में ही तो बताया। बताओ 17 का आंसर सी हो जाएगा। क्यों? प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है, यहां तक की तो बात सही है। लिखा है यह आधी पृथ्वी, नहीं, कितना पृथ्वी के कितना वन थर्ड ना, पृथ्वी के वन थर्ड भाग को, एक तिहाई भाग को घेरे हुए है, एक तिहाई भाग को घेरे हुए है, ठीक है, एक तिहाई भाग को घेरे हुए। यहां पे क्वेश्चन आपका बनता है क्या, पैसिफिक ओशन जो है वो वृत्ताकार है। पैसिफिक ओशन क्या है बेटा? वृत्ताकार है, ठीक। प्रशांत महासागर, पैसिफिक ओशन क्या है? वृत्ताकार है, ठीक है। ट्रायंगल शेप में आपका क्या है? हिंद महासागर। ट्रायंगल शेप में आपका क्या है? इंडियन ओशन, हिंद महासागर।
हिंद महासागर। और एस लेटर की आकृति का क्या है आपका? अटलांटिक महासागर, अंध महासागर या अटलांटिक ओशन। तो शेप पर भी सवाल आपका बनता है, शेप पर भी सवाल आपका बनता है। महासागर का जो जल होता है वो सदैव गतिशील होता है, जिसकी एक वजह है महासागरीय धाराएं, महासागरीय धाराएं, ओशनिक करंट्स, जो कि लगातार क्या होती हैं, चलती रहती हैं। ठीक, एक होता है ज्वार और भाटा, टाइड जिसको बोलते हैं, ठीक, टाइड जिसको बोलते हैं, ठीक है। और एक क्या होता है, पृथ्वी का, पृथ्वी के घूर्णन की वजह से भी ये होता है, और फिर उसके बाद तरंगे, वेव्स, ठीक। तो ज्वार भाटा, तरंग और महासागरीय धाराएं, ये तीन क्या हैं, मुख्य गतियां हैं जो कि महासागर की जल को लगातार चलाती रहती हैं। सबसे गहरा जो डीपेस्ट ट्रेंच है वो है मेरियाना ट्रेंच, जो कि कहां है आपका, पैसिफिक ओशन में। क्लियर है भाई? क्लियर है भाई? ठीक है, चलिए अगला देखिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। अटलांटिक महासागर वाणिज्य की दृष्टि से सबसे व्यस्त महासागर है। सर आप पेपर में हमारे साथ चलेंगे बेटा, तो आप जबरदस्ती घबरा रहे हो, ठीक है। आपको क्या है, एक साथ इतना कुछ रिवीजन करना है इसलिए परेशान हो रहे हो। मैं जानता, मैं पढ़ा रहा हूं ना आप लोगों को, मुझे पता है। बस आपको एक काम करना, आपको पैनिक नहीं होना। आप एग्जाम के प्रेशर को अपने ऊपर ले रहे हैं जो मत लीजिए। शीशे के सामने खड़े होइए और बोलिए ये बात कि मैंने पढ़ा है अच्छे से, मैंने सनी सर को फॉलो किया है ढंग से, और मैं, मैं, मैं बढ़िया पेपर करूंगी या मैं बढ़िया पेपर करूंगा। मैं जानता हूं आप पेपर का जहाज बना देंगे, मुझे मालूम है ना। आप बस कॉन्फिडेंस रखिए अपने ऊपर, सवाल ध्यान से पढ़िए, स्टेटमेंट पढ़िएगा तो पूरा पढ़िएगा। ऐसा तो है नहीं कि 60 के 60 सवाल स्टेटमेंट में आएंगे। कल पेडागॉजी जब पढ़ाऊंगा तो ट्रिक आपको बता ही दूंगा कि कैसे क्वेश्चन का आंसर तुम निकाल पाओगे, कैसे तुम स्टेटमेंट बाहर कर पाओगे। ठीक है, बताइएगा क्या हो जाएगा जवाब। तो कह रहा है कि असर्शन रीजनिंग का क्वेश्चन है, ये असर्शन रीजनिंग का क्वेश्चन है। अटलांटिक महासागर वाणिज्य की दृष्टि से सबसे व्यस्त महासागर है। Atlantic Ocean the busiest ocean from the point of view of trade, और इसकी तटरेखा अंत अत्यधिक क्या है, दांतेदार है, बिल्कुल सही है। यहां पर अगर आप मैप में देखो तो यहां होता क्या है, यहां पर एक वार्म करंट आती है और इस वार्म करंट और ये महासागर की वजह से क्या होता है, इसकी दंत रेखा, इसका जो डेंटेड हो जाता है लाइन, मतलब पानी का कटाव अधिक है, तो नेचुरली पोर्ट बन गए हैं यहाँ पे। इसलिए ये क्या है, ट्रेड की दृष्टि से बहुत ज्यादा बिजी है, क्योंकि नेचुरल पोर्ट बहुत सारे हैं यहाँ पे। ठीक है, नेचुरल पोर्ट बहुत सारे होने की वजह से यहां पर व्यापार ज्यादा होता है, और वैसे भी शुरू से ही यहां पर व्यापार ज्यादा होता था। ठीक है, तो क्या हो जाएगा आंसर, ए और आर दोनों सही है और व्याख्या होती है। ए और आर दोनों सही है और व्याख्या होती है। ठीक, अगला सवाल देखिएगा क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. पर्वतारोहियों को अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाना होता है, अधिक ऊंचाई पर वायु का घनत्व कम होने लगता है। अधिक ऊंचाई पर वायु का घनत्व कम होने लगता है। बताइए क्या हो जाएगा जवाब। अरे क्या बात है भाई, 2000 पार करा दिया आप लोग तो। तो जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ेगी वैसे वैसे एयर का प्रेशर क्या होता है, डेंसिटी क्या होती है, वो डिक्रीज होने लगती है, इसीलिए फील होने लगता है, हमें सांस लेने में कठिनाई होती है। इसीलिए माउंटेनियर्स अपने साथ क्या करते हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाते हैं। बिल्कुल ठीक है, दोनों सही है और व्याख्या होती है। ठीक, अगला देखो, बेरिंग जल संधि किन दो महासागरों को जोड़ती है? प्रशांत और आर्कटिक, प्रशांत और अंटार्कटिक, प्रशांत और अटलांटिक या अटलांटिक और हिंद महासागर। बताइए क्या हो जाएगा जवाब। बेरिंग जल संधि किन दो महासागरों को जोड़ती है? Which two oceans, the Bering Strait connects which two oceans. क्या हो जाएगा जवाब? A is the right answer, बिल्कुल ठीक, प्रशांत और आर्कटिक को जोड़ती है, बिल्कुल सही है। अगला सवाल देखो क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? Which of the following statement is true. जैव मंडल का निर्माण पादप एवं जीव जंतु मिलकर करते हैं। Biosphere is formed by plants and animals together. ठीक, फिर कह रहा है पृथ्वी का वो संकीर्ण क्षेत्र, वो नैरो रीजन जहां पर स्थल, जल और वायु मिलकर जीवन को संभव बनाते हैं। लिथोस्फेयर जुड़ जाता है, एटमोस्फेयर जुड़ जाता है और आपका हाइड्रोस्फेयर जुड़ जाता है, तो ये नैरो स्ट्रिप क्या कहलाता है? बायोस्फीयर कहलाता है। दोनों बातें बिल्कुल सही हैं, दोनों बातें बिल्कुल सही हैं। बायोटिक और एबायोटिक लाइफ मिलकर बनाते हैं, बायोटिक और एबायोटिक मिलकर बनाते हैं सजीव प्राणियों का संसार, जैसे पादप और जंतु।
अजीव प्राणियों का संसार जैसे कि लैंडमास। ठीक, तो क्या कह रहा है भैया यहाँ पे, पादप एवं जीव जंतु मिलकर करते हैं, बिल्कुल करते हैं। ठीक है, और फिर इकोसिस्टम बिल्ट होता है। इकोसिस्टम क्या चीज होती है? वह तंत्र जहां पर समस्त जीवधारी आपस में एक दूसरे के साथ तथा पर्यावरण के उन भौतिक रासायनिक कारकों के साथ परस्पर क्रिया करते हैं जिसमें वो निवास करते हैं। It is a system form by the interaction of all living organisation with each other and with the physical and chemical factors of the environment in which they live. ये क्या कहलाता है आपका? इकोसिस्टम कहलाता है। ये क्या कहलाता है आपका? इकोसिस्टम कहलाता है। ठीक है, मैंने ये सवाल आपको करवाया हुआ है। ये कुछ पॉइंट हैं जो आपको अपने दिमाग में रखने हैं, ध्यान से एक एक पॉइंट को सुन लीजिए। ठीक, एक एक पॉइंट से सुन लीजिए। पहला क्या कह रहा है, एनवायरमेंट शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच फ्रेंच शब्द से होती है एनवायरमेंट, जिसका अर्थ होता है पड़ोस। दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है कि प्राकृतिक पर्यावरण में पृथ्वी पर पाई एवं पाई जाने वाली जंतु जीवी अजीव दोनों परिस्थितियां, पृथ्वी पर पाई जाने वाली दो, दोनों तरह की परिस्थितियां होती हैं। वायुमंडल सूर्य की झुलसाने वाली गर्मी और हानिकारक किरणों से हमारी रक्षा करता है। आपको पता है ओजोन लेयर ये काम करती है, ओजोन लेयर ये काम करती है। और पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल चारों ओर के वायुमंडल को थामे रखता है, जिसकी वजह से हमें वो क्या होती है, चीजें फील हो रही होती हैं। ठीक है, और इंपॉर्टेंट बात, अगला पॉइंट देखिएगा, पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत जो है वो क्रस्ट कहलाती है, भू भूपर्पटी कहलाती है, जिसकी मोटाई सबसे कम है, जिसकी मोटाई सबसे कम है। ठीक, बताइए, जवाब दीजिएगा, जवाब दीजिएगा। What should be the right answer? क्या हो जाएगा जवाब? What should be the right answer? क्या हो जाएगा आंसर बताइए। ठीक है, ए हो जाएगा, केवल कथन एक सत्य है। क्यों? दूसरे में क्या लिखा है, महासागरीय सतह की मोटाई महाद्वीपीय सतह से अधिक होती है। नहीं, नहीं, इसकी 35 किलोमीटर है कॉन्टिनेंटल मास की, और इनकी 5 किलोमीटर है। ये कितनी है? 35 किलोमीटर, और ये कितनी है आपकी? 5 किलोमीटर। ठीक, सबसे ऊपर का पार्ट क्या कहलाता है? क्रस्ट कहलाता है। ठीक है, और क्रस्ट कितना है? केवल एक परसेंट हिस्सा है। केवल क्या है? एक परसेंट हिस्सा है। पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत क्रस्ट कहलाती है और वो मोटाई सबसे क्या है? कम है। ध्यान से सुन लो, एक परसेंट हिस्सा क्या कहलाता है? क्रस्ट। क्रस्ट कितना है? वन परसेंट। ठीक है, उसके बाद आपका क्या आता है? उसके बाद आपका आता है मेंटल, दूसरा जो लेयर है मेंटल। मेंटल कितना है? 84 परसेंट। और फिर आता है आपका कोर या क्रोड, ये कितना है आपका? 15 परसेंट। ठीक, इसके परसेंटेज के हिसाब से भी क्रम लगाने के लिए आ सकता है, मैंने फिल्टर सीरीज में कराया था यह सवाल। ठीक है, महाद्वीपीय संकति मुख्य रूप से सिलिका और एल्यूमिनियम से बनी है। जो ये वाला पार्ट है इसको बोलते हैं सियाल, इसको क्या बोलते हैं? सियाल, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम। और जो ओशनिक फ्लोर है इस वाले पार्ट को बोलते हैं सीमा, ठीक, सिलिकॉन और मैग्नीशियम। और जो कोर वाला पार्ट है इसे बोलते हैं नीफे, निकिल और फेरस बोलते हैं। ठीक, इससे सवाल आपका बन सकता है। ठीक, इससे सवाल आपका बन सकता है, याद रखिएगा। ठीक है, और इसका परसेंटेज याद दिमाग में रख लो, सबसे ज्यादा पार्ट किसका है? मेंटल का है। अगर हम अर्थ को ऐसे देख लें तो ऊपर का ये जो पोर्शन है क्रस्ट वाला, ये एक परसेंट है। फिर इसके बीच का ये जो हिस्सा, ये पूरा हिस्सा जो देख रहे हो, ये मेंटल वाला हिस्सा है। और फिर ये लास्ट का जो पोर्शन है ये किसका है? कोर का हिस्सा है, जो कि सियाल, सीमा और नीफे। तो कह रहा है पृथ्वी की सबसे आंतरिक परत किन खनिजों से बनी है? तो आंसर क्या हो जाएगा? Nickel and ferrous. Short form में करोगे तो नीफे, शॉर्ट फॉर्म में करोगे तो नीफे। बोलो, क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? बताइए। ठीक है, चलो अगला देखो। निम्न कथनों में से कौन सा सत्य है? Which of the following statement is true? द्रवित लावा पृथ्वी की सतह पर आता है या तेजी से ठंडा होकर ठोस बन जाता है। पर्पटी पर इस प्रकार बने शैल को हम बहिर्भेदी आग्नेय शैल कहते हैं। रॉक वाला चैप्टर जरूर से रिवाइज करके जाना, रॉक वाला चैप्टर जरूर से रिवाइज करके जाना। यहां से एक क्वेश्चन आना ही आना है, एक सवाल आना ही आना है। ठीक है, क्लियर है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, दोनों सही है, ठीक है। जब मोल्टन मैग्मा जो होता है, जब मोल्टन लावा होता है, comes to the surface of the earth, it cools rapidly become solid, ऊपर आते तेजी से ठंडा होता है, ठीक है। और इस प्रकार बने शैल को हम क्या कहते हैं? बहिर्भेदी। जब अंदर अंदर ठंडा हो जाता है तो उसे हम बोलते हैं इंट्रूसिव, इसे हम क्या बोलते हैं? इंट्रूसिव बोलते हैं, ठीक है, अंतर्भेदी बोलते हैं, ठीक है। तो बहिर्भेदी और आग्नेय शैल कहलाते हैं इग्निशियस राइस, ठीक है, क्या कहलाता है? इग्निशियस रॉक कहलाता है, ठीक। इनमें वेरी फाइन ग्रेन्ड होता है, बहुत महीन दाने वाले होते हैं, जैसे बेसाल्ट की चट्टान, दक्कन का प्लेटू इसी से बना हुआ है, ठीक है। कभी-कभी ये क्या होता है, भूपर्पटी के अंदर गहराई में ही ठंडा हो जाता है। Magma cools down deep inside the earth's crust, और इसलिए solid rock so formed are called intrusive igneous rock. क्या कहते हैं इसको? अंतर्भेदी आग्नेय शैल कहते हैं। इसमें बड़े दाने होते हैं, ठीक। यहीं से सवाल या तो यहां से पूछता है या तो यहां से पूछता है, ध्यान से पढ़ के जाइएगा इसको। और इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? ग्रेनाइट। आपके घर में जो दाने वाने कूटने के लिए, मसाले कूटने के लिए आप जो इमाम दस्ता इस्तेमाल करते हो, अगर वो पत्थर का बना होता है तो ज़्यादातर ग्रेनाइट वाला होता है, जिसपे मसालों को पीसने का काम किया जाता है, ठीक, मसालों को पीसने का काम किया जाता है, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में कौन सी घटना आकस्मिक बल का परिणाम नहीं है? ठीक, आकस्मिक बल का परिणाम नहीं है। यहां से भी एक क्वेश्चन आना ही आना है, इसको अच्छे से रिवाइज करके जाना। कौन सी, जैसे नदियां कौन कौन सा वो बनाती हैं, आकृति बनाती हैं, ठीक है। बालू मतलब विंड कौन कौन से आकृति बनाती है, ठीक है। आपके जो आइस होता है वो कौन कौन सी आकृति बनाती है, और ओशंस में कौन कौन सी आकृति बनती है। यहां से सवाल आना ही आना है, ढंग से रिवाइज करके जाना है इसको, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी, क्यों? क्योंकि पर्वत निर्माणकारी बल आपका क्या हो, क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका डायस्ट्रोफिक फोर्सेस, डायस्ट्रोफिक फोर्सेस हो जाएगा, ठीक है, फोर्सेस हो जाएगा, है ना, डायस्ट्रोफिक फोर्सेस हो जाएगा, यानी इसको बोलते ही हैं पटल निरूपण बल, पटल निरूपण बल या पर्वत निर्माणकारी बल। जबकि ऊपर के तीन किसके एग्जाम्पल हैं? सडन फोर्सेस के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो answer to this question is option number D. ये वाली लिस्ट जो, ये वाला जो फिगर है, पृथ्वी की गतियां, अर्थ मूवमेंट, दो तरह की गतियां होती हैं, एंडोजेनिक, एक्सोजेनिक। एंडो का मतलब जो पृथ्वी के अंदर गति हो रही है, एक्सोजेनिक जो पृथ्वी के बाहर यानी पृथ्वी के ऊपर हो रही है। एंडोजेनिक में सडन फोर्सेस और डायस्ट्रोफिक फोर्सेस हैं। डायस्ट्रोफिक फोर्सेस क्या करती हैं? पर्वत बनाने का काम करती हैं। बहिर् जो पटल विरूपण बल है ये क्या करता है, पर्वत बनाने का काम करता है। आकस्मिक बल में भूकंप, ज्वालामुखी, लैंडस्लाइड ये सब आ जाते हैं। जबकि एक्सोजेनिक फोर्सेस में दो तरीके की क्रिया काम करती है, इरोजन और डेपोजिशन, अपर्दन और निक्षेपण। और ये सब में होता है, ये रिवर में भी होगा, विंड में भी होगा, सी वेव्स में होगा, ग्लेशियर में होगा, सब में होता है ये, ठीक। और इससे बनती हैं अलग अलग आकृतियां। रिवर की अलग बनती है, विंड की अलग बनती है, सी वेव की अलग बनती है, ग्लेशियर्स की अलग बनती है। आपसे इस तरीके की बातें पूछी जा सकती हैं, इनको जल्दी जल्दी रिवाइज कर लीजिए। देख लीजिए ये वॉल्केनो है, तो वॉल्केनो में मोल्टन जो मैग्मा होता है ये क्या होता है, मैग्मा चैम्बर है, इससे जो है ये ऊपर निकल रहा है मैग्मा, धरती के ऊपर आके ये लावा के तौर पे ठंडा होना शुरू होता है, ये वेंट होता है, ऊपर की तरफ झील बन जाती है, कई बार क्रेटर मुंह खुल जाता है इसका, ठीक है। तो वॉल्केनो में पिघले हुए पदार्थ जो है वो निकलते हैं, ये अंतर्जनित बल का परिणाम है। भूकंप में आपको फोकस, ठीक, इसे क्या कहते हैं, इस कंपन को जब जब वाइब्रेशन जो फील होती है हमको, जब वो इस क्रस्ट के चारों तरफ गति करने लगता है तो ये जो वाइब्रेशन फील हो रही है, इस वाइब्रेशन को हम क्या कहते हैं, अर्थक्वेक कहते हैं। आपका एक्टिविटी मैंने बताया था आपको कि पानी गर्म करिए और उसके ऊपर एक रख दीजिए प्लेट, और प्लेट के ऊपर एक बॉल रख दीजिए या प्लेट के ऊपर एक चम्मच रख दीजिए, थोड़ी देर में देखेंगे आप कि वो क्या होगा, जब गर्म होगा तो वो एयर जब निकलना शुरू होगी, भाप निकलना शुरू होगी, तो उस पर कंपन आना क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। अब इसमें वो जगह जहां से, वह स्थान जहां भूकंप उत्पन्न होता है वह भूकंपी ऊर्जा का उद्गम केंद्र कहलाता है। तो ये एरिया फोकस कहलाता है, ये एरिया क्या कहलाता है, फोकस कहलाता है। और क्रस्ट के ऊपर आकर जहां ये फील होना शुरू होता है ये कहलाता है एपिसेंटर। ये क्या कहलाता है, अधिकेंद्र। हर अर्थक्वेक का एक एपिसेंटर जरूर होता है कि आप पढ़ोगे कि अफगानिस्तान के इस पार्ट पर क्या आया, यहां पर ये सबसे अधिक, और फिर यहां से जैसे जैसे वाइब्रेशन आगे फैलेगी वैसे वैसे भूकंप की तीव्रता आगे बढ़ते बढ़ते क्या होने लगती, कम होने लगती है। यहां पे सबसे ज्यादा नुकसान होगा और जैसे जैसे आगे बढ़ेगी नुकसान कम होता जाएगा, जिसको नापने के लिए हम क्या करते हैं, रिक्टर स्केल का प्रयोग करते हैं, जिसमें 5.0 पे वस्तुएं गिरने वरने लगती हैं। जैसे जैसे ये ऊपर बढ़ता जाएगा इनका जो डिस्ट्रक्शन होता है वो और क्या हो जाता है, ज्यादा हो जाता है, ठीक है, और क्या हो जाता है, ज्यादा होता जाता है। पीएसएल तीन तरह की वेव होती है इनकी। अगला देखो कौन सा सत्य है बताना है। भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर मापी जाती है। The magnitude of the earthquake is measured on the Richter scale. भूकंप का मापन एक यंत्र से किया जाता है जिसे सिस्मोग्राफी कहते हैं। बताइए, सिस्मोग्राफी कहते हैं, बताइए।
सिस्मोग्राफी कहते हैं। क्या हो जाएगा आंसर? बिल्कुल ठीक, दोनों सही है। तो याद रखिएगा तीव्रता नापी जाती है रिक्टर स्केल पे, और मापन करने के लिए, उसको मेजर करने के लिए क्या करते हैं, सिस्मोग्राफी, जो कि इस तरह का आपका ग्रंथ होता है, इस पे ये सिस्मोग्राफी आती है। 5.0 पर जिस भूकंप की तीव्रता होती है वो वस्तुओं को गिरने से क्षति पहुंचा सकता है, ठीक है। और उसके अलावा उसके बाद और उस तरह से क्या होता है, वो आगे चलता चला जाता है। तीन तरह की वेव्स होती है, पी, एस और एल। पी वेव्स को हम लॉन्गिट्यूडनल वेव्स कहते हैं, एस वेव को हम ट्रांसवर्स वेव्स कहते हैं, एल वेव को हम सरफेस वेव कहते हैं। ये मोस्ट डिस्ट्रक्शनल होती हैं, मैंने आपको पूरी चीजें बताई थी। सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाने वाली जो होती हैं ये क्या होती हैं, एल वेव्स होती हैं। अगला देखिए, निम्न में से कौन सी आकृतियां नदियों द्वारा बनाई जाएंगी? विसर्प, जलप्रपात, गोखुर झील, स्टैक। 1 2 3 1 3 4 1 2 4 1 2 3 4। यह आकृति वाला जरूर से, आकृति वाला जरूर से रिवाइज करके जाना, आकृति वाला जरूर से रिवाइज करके जाना। बताइए, what should be the right answer, what should be the right answer? A हो जाएगा आंसर, बिल्कुल ठीक। 1 2 3। स्टैक कहां बनता है? स्टैक बनाता है सी वेव बनाता है, स्टैक बनाता है सी वेव ना। और नदी के द्वारा आपका विसर्प, जलप्रपात, गोखुर झील, इस टाइप के सारे बनते हैं। जब खड़े चट्टान पर पानी गिरता है नदियों का, तो नीचे ये इस फ्लोर को काटते हुए यहां पर एक झील बना देता है। जैसे आपका, आपका जहां भी झरने हैं उनके नीचे झील जरूर मिलेगी आपको, है ना। तो ये चूंकि ये परत काट रहा होता है तो ये क्या बनाता है, वाटरफॉल बनाता है। हार्ड रॉक को काटते हुए, बहुत ज्यादा नहीं काट पाता ना, तो जैसे मान लो अगर ऐसे फ्लोर है, थोड़ा सा काटा तो पानी ऐसे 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 करते हुए गिरेगा तो वो झरने जैसा दिख जाता है, जैसे कि आपका नायग्रा फॉल्स है, ठीक है। और नीचे की तरफ फिर वो झील बना सकता है जो कि झरने से बनी झील है, ठीक, ठीक है। और वेनेजुएला में एंजल फॉल है, वेनेजुएला में ये सवाल आ सकता है। कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका के सीमा पर है नियाग्रा। जाम्बिया और जिम्बाब्वे की सीमा पर है विक्टोरिया। ये जरूर से ध्यान रखिएगा इसका, ठीक। उसी तरह से जब नदी आगे बढ़ती है तो वो ऑक्सबो लेक बनाती है, जबकि वो क्या करती है, जब वो एक तरह के मोड़दार मार्ग पे लगातार डिपोजिशन करते हुए चलती है तब, ठीक। और फिर आगे चलकर ये ऑक्सबो लेक बनते हैं, और जब ये प्लेन की तरफ आते हैं तो ये क्या करते हैं, फ्लड प्लेन बनाते हैं, और फ्लड प्लेन बनाने के बाद ये धीरे धीरे साइड में क्या करते हैं, तटबंध बनाते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, आपका फ्लड प्लेन के बाद का स्ट्रक्चर। और फिर जब नदी सागर में जाकर या महासागर में मिलनी होती है, उससे पहले वो डेल्टा बनाती है, जब वो बहुत छोटे छोटे डिस्ट्रीब्यूटरी चिड़िया के जो पंख होते हैं उस टाइप से वो क्या करती है, डिस्ट्रीब्यूट कर लेती है, और डिस्ट्रीब्यूट करते हुए ये अपनी वितरिका बनाती है, डिस्ट्रीब्यूटरी बनाती है, और आगे चलकर फिर वो क्या बनाती है, डेल्टा। रिवर का पूरा क्रम पूछा जा सकता है या फिर सिंगल आ सकता है। समुद्र की अगर बात करें तो सी वेव्स में देखो, एक तो स्टैक बनता है। स्टैक का मतलब क्या हो गया, जहां एक पूरी खड़ी चट्टान है, इरोड करते हुए काटते हुए चली गई और उसने क्या किया, एक चट्टान ही रख दी, बाकी पूरे अगल बगल के पत्थरों को उसने काट दिया, एक सिंगल खड़ा हुआ पत्थर, वो क्या हो गया, स्टैक हो गया। कई बार इसके अंदर केव जैसा बना देता है इरोजन से। ये सारा किससे हो रहा है, इरोजन से। सी के अंदर इरोजन से बनने वाले, सुन लो ध्यान से, नहीं गलत करके चले आओगे, इरोजन से बनने वाले कौन कौन से हैं? इरोजन यानी अपरदन से बनने वाले कौन कौन से हैं? तो स्टैक बनेगा, सी आर्क बनेगा, समुद्री मेहराब, और सी केव बनेगा। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि बीच, बीच अपरदन से बनेगा या बीच डेपोजिशन से बनेगा, बताइए बीच किससे बनेगा? पुलिन जिसको बोलते हैं हिंदी में, पुलिन, ये डेपोजिशन से बनेगा। डेपोजिशन को कहते हैं निक्षेपण। डेपोजिशन को क्या कहते हैं? निक्षेपण। बताइए, डेपोजिशन से बनेगा, बिल्कुल ठीक है। तो इरोजन से आपका स्टैक बनता है, सी केव, सी आर्क। ऐसा भी सवाल आ सकता है कि कौन सी आकृति डेपोजिशन से बनेगी और कौन सी आकृति आपकी इरोजन से बनेगी, ठीक है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। अगला देखिएगा, कौन सी आकृति का संबंध पवनों से नहीं है?
कौन सी आकृति पवनों से संबंधित नहीं है? अरे बेटा, इरोजन का मतलब होता है अपरदन, जब कोई चीज काटते रहे, जैसे मान लो नदी बह रही है और इसके या सागर है, इसके सामने कोई ऐसे रॉक होगा तो इसको काटेगी ना इस पत्थरों को। कभी घूमने घामने गए हो, किसी समुद्र वमुद्र के किनारे गए हो, या टीवी वीवी में देखा है कि नहीं देखा है? तो पवनों से किसका संबंध नहीं है? मोरेन का संबंध नहीं है, क्योंकि ये किसका है? आइस का काम है, या रिवर में भी बनती है, ठीक है। जबकि मशरूम रॉक, टिब्बा लोएस, मशरूम रॉक जिसमें अब जैसे मान लो ये, इसको एक मिनट के लिए मान लो कि ये विंड है, ये विंड है और ये कोई रॉक है, तो विंड क्या करती है, इसका ऊपर का हिस्सा, और विंड चूंकि नीचे से बहती तो नीचे का हिस्सा काटते हुए चलेगी और इसका क्या करेगी, इरोजन करेगी ना। तो थोड़े दिन बाद ये जो चट्टान है ये आपको कुछ कुछ ऐसी दिखने लगेगी, जैसे कि मशरूम दिखता है, ठीक। और जब ये इस चट्टान को काटते हुए जा रही है, यहां ये इरोजन कर रही है, अपरदन कर रही है, तो कहीं इसका ले जाके निक्षेपण भी तो करेगी ना, डिपोजिशन भी तो करेगी ना। तो डिपोजिशन में आपने देखा होगा कि सैंड में इस तरीके से बन जाते हैं रेतों में, तो वो क्या हो जाता है आपका बालू टिब्बा हो जाता है, और नमी ग्रहण कर लेते हैं तो लोएस हो जाता है। सबसे बिगेस्ट लोएस पाए जाते हैं कहां पर? चाइना में। इसमें ग्रीनरी भी आ जाती है, ठीक है। अगला देखिएगा, कौन सा कथन सत्य है बताना है, ठीक है। Which of the following statement is true. पौधों को अपने जीवन के लिए नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है, बिल्कुल ठीक बात है। वो सीधे वायु से, वो सीधे वायु से क्या करते हैं, नाइट्रोजन लेकर उसका इस्तेमाल अपनी वृद्धि के लिए करते हैं। बताओ, नाइट्रोजन सीधे वायु से लेते हैं और उसका इस्तेमाल अपनी वृद्धि के लिए करते हैं, ठीक। तो पौधे जो है वायु से नाइट्रोजन नहीं लेते हैं, इसके लिए उनको बैक्टीरिया की आवश्यकता होती है, जीवाणु की आवश्यकता होती है। और ये जो बैक्टीरिया होते हैं, जैसे कि आपका नाम राइजोबियम और इस टाइप के बैक्टीरिया होते हैं, ठीक। नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है, ये बात सही है, दूसरा सही नहीं है, ठीक है। आपको पता है कि जो आपका एटमॉस्फेयर है उसमें नाइट्रोजन 72, 78% है और ऑक्सीजन आपका 21% है। उसके अलावा फिर आप देख पा रहे होंगे all other gases 0.04%, carbon dioxide 0.3%, argon 0.93%, इस तरह से बहुत सारी गैसेस हैं, ठीक है। वायु में सर्वाधिक पाई जाने वाली गैस है, ठीक है।
पौधों को अपने जीवन के लिए नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है, वो सीधे वायु से नाइट्रोजन नहीं ले पाते। ठीक, कुछ जीवाणु इस काम को करते हैं जो वायु से नाइट्रोजन लेकर इसका स्वरूप बदल देते हैं, जिससे पौधे इसका क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। ठीक, अगला देखो, क्षोभ मंडल के विषय में ये वाला लेयर जरूर पढ़ के जाना, लेयर से एक सवाल आना ही आना है, लेयर से एक क्वेश्चन आना ही आना है। तीन बातें पढ़ना, एक तो लेयर का क्रम पढ़ लोगे, जैसे सबसे नीचे क्या आ जाता है, क्षोभ मंडल, सबसे नीचे क्या आ जाता है, क्षोभ मंडल, ट्रोपोस्फेयर, है ना, उसके ऊपर आपका स्ट्रेटोस्फेयर, समताप मंडल, फिर आपका क्या आ जाता है, मीजोस्फेयर, मध्य मंडल, फिर आ जाता है आपका आ, ताप मंडल बोलते हैं हिंदी में, बाह्य वायुमंडल भी बोल, बाह्य मंडल भी बोल देते हैं, ठीक है, थर्मोस्फेयर भी बोल देते हैं, और फिर ये आपका आ जाता है एक्सोस्फेयर यानी बाह्य मंडल, बहिर्मंडल, सॉरी बाह्य नहीं बहिर्मंडल। एक तो ये लेयर पढ़ के जाओगे, किस लेयर में क्या चीजें हैं वो पढ़ के जाओगे, यहां से एक क्वेश्चन आना ही आना है। औसत ऊंचाई तेरह किलोमीटर है, ठीक है। मौसम की लगभग सभी घटनाएं इसी परत के अंदर होती हैं, बिल्कुल ठीक है। पर हवाई जहाज पर उड़ाने के लिए आदर्श परिस्थितियां कहाँ मिलेंगी, समताप मंडल में मिलेंगी। कहाँ मिलेंगी, समताप मंडल में मिलेंगी। तो answer to this question is one and two. ये रीजन आपका जो दिया हुआ है इसको अच्छे से, सबसे नीचे क्षोभ मंडल, समताप मंडल, ओजोन देखो कहाँ मिल रहा है, समताप मंडल में। हवाई जहाज कहाँ उड़ रहे हैं, समताप मंडल में, ठीक है, समताप मंडल में, ठीक है। फिर मध्य मंडल, यहाँ जिसमें उल्का पिंड विंड आते हैं, मध्य सीमा, फिर उसके बाद इसके बाद है बाह्य वायुमंडल, थर्मोस्फेयर, इसी में रेडियो वाला सिस्टम होता है, आयन मंडल भी बोलते हैं इसको, आयन मंडल भी बोलते हैं, रेडियो तरंगे इसमें परिवर्तित होके आती हैं, ठीक। ट्रोपोस्फेयर की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि हमारे लिए जीने के लिए जरूरी है, तेरह किलोमीटर है, ठीक। इसी में मौजूद वायु में हम सांस लेते हैं, मौसम की घटनाएं इसी में होती हैं, कोहरा, वर्षा, ओला वर्षण, ये सब। स्ट्रेटोस्फेयर की बात करें तो उससे ऊपर का भाग है, लगभग पचास किलोमीटर है, ऊंचाई तक फैला हुआ है, मौसम संबंधी घटनाओं से लगभग मुक्त है ये, इसलिए यहाँ पर क्या होती है, हवाई जहाज उड़ाया जा सकता है। इसी में ओजोन परत होती है जो कि हमारी यूवी रेस से रक्षा करती है, ठीक। यूवी रेस से क्या करती है, रक्षा। उसके ऊपर है मीजोस्फेयर, यहां से इस बार सवाल आएगा, याद रखना ये तीसरी परत है, अस्सी किलोमीटर तक की ऊंचाई है, अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्का पिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं। ठीक, यही सवाल आएगा 20 तारीख को। फिर है थर्मोस्फेयर। थर्मोस्फेयर में 80 से 400 किलोमीटर की ऊंचाई, ठीक। आयन मंडल भी बोलते हैं इसको, क्योंकि रेडियो संचार के लिए इसका प्रयोग होता है, रेडियो तरंगे इससे रिवर्स होकर आ जाती हैं। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है बताइए। निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है बताइए। कल पेडागॉजी की क्लास है आपकी, याद रखिएगा, ठीक है, पेडागॉजी की क्लास है, याद रखिएगा, ठीक। आतपन एक महत्वपूर्ण कारक है जो तापमान के वितरण को प्रभावित करता है। फिर कह रहा है सूर्य से आने वाली वह ऊर्जा जिसे पृथ्वी रोक लेती है आतपन कहलाता है। और फिर कह रहा है कि आतपन या सूर्यातप की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर, भूमध्य रेखा से जैसे जैसे आप ऊपर बढ़ेंगे इंसोलेशन क्या होता जाएगा, इंसोलेशन कम होता जाएगा। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, ठीक। तो मुझे तो तीनों ही सही लग रहा है, मुझे तो तीनों ही सही लग रहा है और तीनों ही सही है भी। भाई आतपन महत्वपूर्ण कारक है, तापमान के वितरण को प्रभावित करता है। जितना ज्यादा इंसुलेशन उतना ज्यादा क्या, टेम्परेचर। इस बीच में सबसे ज्यादा होता है इसलिए उष्ण कटिबंध कहते हैं। यहां पर उतना ज्यादा नहीं होता इसलिए इसे क्या कहते हैं, शीतोष्ण कहते हैं। यहां पर इसे क्या कहते हैं, शीतोष्ण कहते हैं, ठीक। और उसके ऊपर आतपन बिल्कुल कम हो जाता है इसलिए उसे उसे क्या बोला गया है, इसे शीत कटिबंध बोला गया है, फ्रिजिड जोन बोला गया है। तो तापमान को प्रभावित करती है। सूर्य से आने वाली वह ऊर्जा जिसे पृथ्वी रोक लेती है वो क्या कहलाती है, इंसोलेशन, इनकमिंग सोलर रेडिएशन। तीनों पॉइंट बिल्कुल सही है। ये यहां से लिस्ट से क्वेश्चन आ सकता है, याद रखिएगा। लिस्ट में जैसे तापमापी क्या करता है, थर्मामीटर क्या करता है, थर्मामीटर टेम्परेचर मेजर करता है। बैरोमीटर क्या करता है, मेजर्स एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक। बैरोमीटर क्या करता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मापता है, वायुदाब को मापता है, ठीक है। वर्षा मापी क्या करता है, वर्षा की मात्रा, रेन गॉज जिसको बोलते हैं। और विंड वेन क्या करता है, पवन की दिशा को दर्शाता है। एक और आ सकता है एनेमोमीटर, जो कि क्या होता है, विंड की स्पीड को मापता है, वायु गति को मापता है। ये क्या मापता है, वायु गति को मापता है, वायु गति को मापता है, ठीक है। अगला सवाल देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित है, which of the following is correctly match. व्यापारिक पवने, व्यापारिक पवने, लू कह रहा है स्थायी पवने, स्थानीय पवने, मानसूनी पवने। ये वाला भी देख के जाना, यहां से एक सवाल आएगा, यहां से एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है।
What should be the right answer? Option number D, तीनों सही है, पहले ही लग गया है, है ना। व्यापारिक पवनें स्थायी पवनें हैं, ये वर्ष भर चलने वाली हैं। एक निश्चित, देखो इसको यहां पे देख लो, स्थायी पवनें परमानेंट विंड क्या होती हैं? एक सर्टेन डायरेक्शन में चलती हैं, निश्चित दिशा में चलती हैं, वर्ष भर चलती हैं, लगातार चलने वाली हैं। ठीक, इनके एग्जाम्पल की अगर बात करें तो इसमें वेस्टर्लीज और ईस्टर्लीज, पश्चिमी पवनें और पछुआ पवनें इन्हें कहते हैं हम। ठीक है, अगर हम सीजनल विंड्स की बात करें, मौसमी पवनों की बात करें, तो ये अलग-अलग ऋतुओं में दिशा बदलती रहती हैं, जैसे भारत में मानसूनी पवनें हैं। और फिर लोकल विंड्स की बात करें तो किसी छोटे क्षेत्र में चलती हैं, स्मॉल एरिया में, वर्ष भर या दिन के किसी विशेष समय में चल सकती हैं, वर्ष भर नहीं सॉरी, वर्ष में या दिन के किसी विशेष समय में चल सकती हैं, स्पेशल टाइम पे चल सकती हैं, जैसे सी ब्रीज, लैंड ब्रीज या फिर लू, चिनूक, ये सब आपका क्या हो जाएगा, स्थानीय पवनें हो जाएगा। इसमें एक पॉइंट और याद रखिएगा, यहां पर डोल्ड्रम है, तो डोल्ड्रम पूछा जा सकता है कि डोल्ड्रम जो है वो कितने से कितने रीजन के बीच में होता है, तो जीरो से टेन ऊपर, जीरो से टेन नीचे के बीच होता है ये। ठीक, दस डिग्री उत्तरी अक्षांश से दस डिग्री दक्षिणी अक्षांश के बीच में डोल्ड्रम होता है। और पूछा जा सकता है हॉर्स लैटिट्यूड, और क्या पूछा जा सकता है, हॉर्स लैटिट्यूड पूछा जा सकता है। मैंने समझाया भी था कि क्यों बोलते हैं हॉर्स लैटिट्यूड। ये आपका मिलता है तीस से पैंतीस उत्तरी और तीस से पैंतीस दक्षिणी अक्षांश। ठीक है, अगला देखो, निम्नलिखित में से जल के वितरण किस राशि में सर्वाधिक है? जल का वितरण कौन सी राशि में सर्वाधिक है बताइए। सर लूसेंट में अट्ठारह किलो, हाँ होता है बेटा, अट्ठारह किलोमीटर तक होता है, आठ किलोमीटर से अट्ठारह किलोमीटर तक होता है, पर तुम्हारी एनसीईआरटी में तेरह दिया है तो एग्जाम में तेरह आएगा, तुम वही जान के चलो। ठीक, तो सबसे ज्यादा वाटर कैप कौन लेता है? आइस कैप्स लेते हैं ना। ये लिस्ट है, यहां से क्वेश्चन आता है, यहां से क्वेश्चन आता है, या तो क्रम लगाने के लिए आ जाएगा। आइस कैप में देखो कितना है, टू परसेंट है। आइस कैप में कितना पानी है, टू परसेंट है, जबकि ninety seven point three percent क्या है आपका, सेलाइन वाटर है। सेलिनिटी को नापने के लिए क्या कहते हैं कि एक लीटर में उपस्थित नमक की मात्रा कितनी है, सॉल्ट की मात्रा कितनी है, तो वो है thirty five पर थाउजेंड, थर्टी फाइव पर थाउजेंड, थर्टी फाइव पर थाउजेंड है ना। और आपका डेड सी जो है, मृत सागर, जिसमें आराम से वो तैर लेते हैं, क्योंकि घनत्व क्या हो जाता है, बहुत ही कम हो जाता है, लवणता बहुत ही अधिक है, तो वहां पे आराम से लोग तैर लेते हैं, इसलिए उसको डेड सी बोला जाता है इजराइल में, ठीक है। अंडरग्राउंड वाटर है 0.68%, ये लिस्ट देखकर जाइएगा आप, ठीक। तो लवणता क्या होगी, सैलिनिटी क्या हो गई, amount of salt in grams present in thousand grams of water, ठीक है। और इजराइल का डेड सी है जहां पर 340 है ग्राम प्रति लीटर, 340 ग्राम प्रति लीटर, ठीक है। और सुनामी की अगर बात करें वेव्स में, तो 15 मीटर से अधिक, 15 मीटर से अधिक अगर ऊंचाई है किसी भी वेव की, तो उसको कंसीडर करते हैं किससे, सुनामी से। सुनामी जापानीज वर्ड है और जापानीज वर्ड है सुनामी, जिसका मतलब होता है हार्बर वेव्स, पोताश्रय तरंगे, क्योंकि इसके आने से फिर जो हार्बर्स थे, जो बंदरगाह होते थे, वो क्या होने लगे, नष्ट होने लगे। भारत में 2004 में सुनामी आई थी जब बहुत ज़्यादा बवाल मचा था, और अब तक का सबसे विशाल सुनामी 150 मीटर तक मापा गया था, और ये 700 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही थी ये वेव्स, ठीक। तो हार्बर वेव्स कहते हैं किसे, सुनामी को। अगला देखो, कौन सा कथन सत्य है? दिन में दो बार नियम से महासागरी जल का उठना और गिरना ज्वार भाटा कहलाता है। सूर्य एवं चंद्रमा के शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी की सतह पर ज्वार भाटे आते हैं। क्या हो जाएगा आंसर, क्या हो जाएगा आंसर? बस हो गया बेटा, मैं भी थक गया हूं तो बता देता हूं। आप लोग एक काम जरूर करिएगा, सेवन तक का तो आपने कर लिया, सेवन तक का तो कर लिया। एर्थ की अगर आप ज्योग्राफी देखना चाहते हैं, एर्थ की अगर आप जियोग्राफी देखना चाहते हैं, तो आपको सिर्फ तीन क्लासेस देखनी है, आपका काम भर की तैयारी हो जाएगी। आप अभी चले जाओ एनसीईआरटी फिल्टर सीरीज में, ठीक है, और इसका आप पार्ट 58, 59 और 60, ये तीन क्लास देख लो, इसमें मैंने एर्थ को कंप्लीट करा रखा है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा सी, दोनों क्या है, सही है, दोनों क्या है, सही है, ठीक है, दोनों क्या है, सही है। ज्वार भाटे में सिंपल याद रखना, नीप टाइड तब आता है जब 90 डिग्री का एंगल बनता है। स्प्रिंग टाइड यानी उच्च ज्वार तब आता है जब 180 डिग्री का एंगल बनता है। या तो अर्थ और सन के बीच में मून होगा, या मून और सन के बीच में अर्थ होगा, और दोनों ग्रेविटी से पुल करेंगे तो क्या होगा, बृहद ज्वार आता है, ठीक।
लघु ज्वार नीप टाइड कब आता है? जब इन तीनों के बीच में 90 डिग्री का एंगल बनता है, ठीक है, 90 डिग्री का एंगल बनता है, ठीक। अगर हाई टाइड आ रहा है, अगर स्प्रिंग टाइड आ रहा है तो नेविगेशन में तो अच्छा होगा क्योंकि ऊंचाई पे पहुंचाएगा तो जहाज आसानी से बंदरगाहों तक पहुंच जाते हैं, लेकिन टूरिज्म के लिए ये खतरनाक होता है। हाई टाइड जब होता है तो वो मछली पकड़ने में भी क्या करता है, मदद करता है। क्यों? मछलियां तट के निकट आ जाती हैं, इसलिए उनको आसानी से पकड़ा जाता है। तो पीसी कल्चर में इंपॉर्टेंट है। और ज्वार भाटे के होने से जल के उतार चढ़ाव का उपयोग विद्युत उत्पन्न करने के लिए भी किया जाता है, ठीक है, विद्युत उत्पन्न करने के लिए भी किया जाता है। हाई टाइड का इस्तेमाल इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट करने के लिए, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए होता है। Oceanic currents are currents of water that flow in a definite direction and regularly. निश्चित दिशा में और नियमित रूप से बहने वाली जल की धाराएं हैं। और जहां पर हॉट और कोल्ड करंट मिलती है वो जगह फिशरीज के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट माना जाता है। फिशरीज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। जहां से भी एक कोल्ड करंट आएगी और एक हॉट करंट मिलेगी, ऐसे जगह पे क्या होता है, फाइटोप्लैंक्टन्स नाम का एक प्लवक बनता है और ये फाइटोप्लैंक्टन जो है मछली इनको खाती है, तो यहाँ पे मछलियां पकड़ना क्या हो जाता है, आसान हो जाता है। यहाँ पे मछलियां पकड़ना क्या हो जाता है, आसान हो जाता है, ठीक। जापान में, अमेरिका में, इंग्लैंड के पास यहाँ पर ये क्या है, एरिया है, ठीक। जलधारा जरूर से देख के जाइएगा, हॉट करंट और कोल्ड करंट, इनसे सवाल आएगा। एक सिंपल तरीका याद करने का बता देता हूं आपको। जो जलधाराएं विषुवत रेखा के आसपास आती हैं, यहां से जनरेट होती हैं, वो जनरली हॉट होंगी, और जो पोल से जनरेट होती हैं वो जनरली क्या होंगी, कोल्ड होंगी। जहां ये धाराएं मिलती हैं, जैसे ये लेब्राडोर है कोल्ड है, गल्फ स्ट्रीम है हॉट है, तो यहाँ पे मत्स्य क्षेत्र बनेगा। जापान में ओयोशियो है, ये कोल्ड करंट है, क्यूरोशियो है हॉट करंट है, तो यहाँ पर आपका क्या बनेगा, मत्स्य क्षेत्र बन जाएगा, ठीक है। यहां से एक सवाल आना ही आना है, ठीक है, यहां से एक क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक है भाई, ठीक है।
और ये भी याद रखना कि हॉट और कोल्ड करंट जहां मिलेगी वहां पे नेविगेशन के लिए अच्छा नहीं माना जाता। क्यों? क्योंकि फॉग बन जाती है और फॉग में फिर जहाज चलाना पानी वाला अच्छा नहीं होता। टाइटैनिक लड़ गया था इसी चक्कर में। भूमध्य रेखा के 10 डिग्री ऊपर और 10 डिग्री नीचे, यानी डोल्ड्रम वाला एरिया, साल भर हीट और साल भर पानी बरसेगा। ठीक, अमेजन नदी इसी प्रदेश के पश्चिम में पर्वतों से निकलकर पूर्व में अंध महासागर तक पहुंचती है। दोनों पॉइंट बिल्कुल क्या है, सही है। ठीक, इसीलिए अमेजन में जंगल बहुत होते हैं, इसीलिए अमेजन को क्या कहते हैं, पृथ्वी का फेफड़ा कहते हैं, लंग्स ऑफ द अर्थ कहते हैं। ठीक, लंग्स ऑफ द अर्थ कहते हैं। ठीक, ट्रिब्यूटरीज होती हैं जो छोटी नदियां होती हैं, मुख्य नदी से मिलती हैं। ठीक है, अपनी सहायक नदियों के साथ मुख्य नदी जिस एरिया में बहती है उसका बेसिन या जल संग्रहण क्षेत्र कहलाता है। रिवर बेसिन क्या होता है? रिवर बेसिन होता है the main river along with all its tributaries that drain an area forms a river basin और द कैचमेंट एरिया भी बोलते हैं। ठीक, कैचमेंट एरिया जल संग्रहण क्षेत्र भी बोलते हैं। अमेजन बेसिन जो है वो वर्ल्ड का लार्जेस्ट बेसिन है, जबकि वर्ल्ड का वर्ल्ड्स लार्जेस्ट डेल्टा ये क्या है? Ganga Brahmaputra, Brahmaputra delta. Amazon basin से, अमेजन जंगल से कुछ कुछ पॉइंट आ जाएगा। क्या क्या पॉइंट आ जाएगा? जिन जिन देशों में ये बहती है, तो ब्राजील में, Peru, Bolivia, Ecuador, Colombia, Venezuela के छोटे हिस्से से ये बहती है। अमेजन के जंगलों में कई तरह के क्या होते हैं, चीजें पाई जाती हैं। ठीक है, <clears throat> हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट होता है। ब्रोमेलाइड नाम का पौधा मिलता है जिसपे मेढक वेढक क्या करते हैं, उसके पॉकेट में अपना एग देते हैं, अंडा देते हैं। टैपियोका, अनानास, शकरकंद, ये यहाँ की मेन क्रॉप है। मुख्य आहार स्टेपल डाइट है मेनियोक, जिसको कसावा भी कहते हैं। मलोका यहाँ के एक स्पेशल टाइप के छत हैं जो कि तीव्र ढलान वाले हैं, हट शेप में होते हैं, सिंगल प्लॉट की तरह होते हैं। और फिर उसके बाद अत्यधिक मात्रा में घरों के लिए लकड़ी होती है। कुछ परिवार मधुमक्खी के छत्ते के आकार वाले छप्पर के घरों में रहते हैं। ठीक, और अगला सवाल है, गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन उपोष्ण में 10 डिग्री से 30 डिग्री उत्तर अक्षांश के मध्य स्थित है। गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन विश्व का सबसे बड़ा नदी बेसिन है, ये तो अभी बता ही दिया, अभी बता दिया। इंपॉर्टेंट क्लास बता दीजिए, देखिए सुन लीजिए ध्यान से।
ये जो मैराथन चल रही है, ठीक है, इसमें आप जाइए, प्लेलिस्ट लगी होगी, नहीं लगी है, बहुत सही, शाबाश, बहुत बेहतरीन काम करते हैं कभी-कभी ये लोग, कोई बात नहीं। चैनल पे चले जाओ, चैनल पे जाओगे teachers adda पे, तो teachers adda ओपन करोगे, प्लेलिस्ट में चले जाना, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाकर ctet की प्लेलिस्ट खोल लेना, ctet की प्लेलिस्ट में तुमको मेरी प्लेलिस्ट दिख जाएगी, ठीक है। कल ये पेडागॉजी क्लास है, एक तो जाके इसको लाइक कर लो और नोटिफाई कर लो अभी से। ये जो प्लेलिस्ट खुलेगी इसमें कल जो मैंने क्लास ली थी सिस्टम हैंग वाली, कल वाली क्लास एक ये देख लो, कल वाली एक घंटे इक्कीस मिनट वाली। पॉलिटी की एक ये क्लास है मैराथन कंप्लीट रिवीजन, दो क्लास ये हो गए, ठीक है। उसके बाद हिस्ट्री एट्थ क्लास की एनसीईआरटी तीसरी क्लास और हिस्ट्री कंप्लीट रिवीजन चौथी क्लास। पेडागॉजी की तीन क्लासेस मैं ऑलरेडी करा चुका हूं, चार तीन सात, और आज ये ज्योग्राफी वाली क्लास। अगर आप ये आठ क्लास भी देख के चले गए तो एक रिस्पेक्टेबल स्कोर आ जाएगा आपका। इस बात की मैं आपको लिखित गारंटी देने को तैयार हूं, ठीक है, लिखित गारंटी देने को तैयार हूं। यहां पर क्या हो जाएगा, सेकंड गलत हो जाएगा। क्यों? गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन विश्व का सबसे बड़ा नदी बेसिन नहीं, विश्व का सबसे बड़ा नदी बेसिन अभी आपने पढ़ा क्या है, अमेजन है। और अभी आपने पढ़ा कि गंगा ब्रह्मपुत्रा जो है ये वर्ल्ड का डेल्टा बनाती है सबसे बड़ा। हाँ, यहाँ के लोग जो है वो ज्यादा रहते हैं, इसलिए यहाँ पर जनसंख्या का घनत्व भी क्या होता है, अधिक मिलता है। जैसे बिहार और वेस्ट बंगाल दोनों में ही जो पॉपुलेशन डेंसिटी है, बिहार में और वेस्ट बंगाल में दोनों में ही जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो थाउजेंड प्लस है। सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी आपको बिहार में मिलती है। बिहार में आपको डेंसिटी सबसे ज्यादा मिलती है कितनी, तो बिहार में आपको लगभग ग्यारह सौ से अधिक मिल जाती है। यहाँ पे गंगा ब्रह्मपुत्रा वाले इलाके में सूसू डॉल्फिन या ब्लाइंड डॉल्फिन बोलते हैं, अंधी डॉल्फिन बोलते हैं, ठीक है, वो भी मिलती है। और ये साफ पानी में ही मिलते हैं, जो कि धीरे धीरे क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है, ठीक। और ये आज का आखिरी सवाल है। पश्चिम बंगाल और बिहार का जनसंख्या घनत्व एक हजार व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, बिल्कुल ठीक। मानव प्रवास के लिए मैदानी क्षेत्र सबसे उपयुक्त होता है और व्याख्या भी होती है, ए और बी दोनों सही है और बी क्या है, ए का सही व्याख्या है, ठीक है। हाँ बेटा, जो लोग जनरल पाएंगे उनको नाइन्टी मार्क्स चाहिए और जो रिजर्व कैटेगरी में है यानी ओबीसी, एससी, एसटीज या अदर्स, रिजर्व कैटेगरीज उनको 82 चाहिए, ठीक है। पर आप अगर नब्बे बयासी के चक्कर में पढ़ेंगे तो लास्ट में क्या होता है कि यहीं पर स्कोर आके रह जाता है, एक सवाल सही हुआ तो अंदर, एक सवाल सही हुआ तो बाहर। हमने आपको नब्बे बयासी वाली तैयारी नहीं कराई है। मेरा एक भी बच्चा वो हंड्रेड से नीचे आया तो मैं गिरा के मारूंगा, जान लेना ये बात, ठीक है। चलो भाई मैं थक गया हूँ अब अब कल मिलते हैं आप लोगों से किस में, पेडागॉजी क्लास में। सेशन को जाके लाइक जरूर कर देना, ठीक। टाटा बाय बाय, नमस्कार। मैंने भरसक कोशिश की कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें रिवाइज करा दी जाएं और जितना हो सका मैंने किया, ठीक है। कल बता देंगे रीज़न के बारे में। हाँ हाँ पीडीएफ मिलेगा बिल्कुल।